हेलो माय डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी लोग? आज हम लोग JEE Challengers में Thermodynamics का चैप्टर, Thermodynamics में लेक्चर वन कंप्लीट करने जा रहे हैं। Thermodynamics ये आप सब बच्चे जानते हैं, फिजिकल Chemistry का एक मेजर टॉपिक होता है। काफी चीजें इसमें एडवांस एग्जाम में पूछी भी जाती हैं। तो देखिए आज हम क्या-क्या कवर करने वाले हैं, आप सब बच्चे जानते हैं। आज हम कवर करेंगे first law of thermodynamics, heat, molar heat capacity, internal energy, enthalpy and work. ये सब हम लोग कवर करने वाले हैं और ये सारी चीजें हम लोग प्रॉब्लम के थ्रू कवर करेंगे, राइट। चलिए शुरू करते हैं। अब यहां पे देखो ध्यान दें, ये पूछ रहे हैं what is the value of, देखिए ध्यान से, what is the value of delta E when two mole of water vaporise at hundred degree centigrade. The heat of vaporisation अपने को दिया हुआ है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर फोर्टी पॉइंट सेवन। तो सबसे पहले रिएक्शन लिखते हैं। देखिए H two O liquid, right, H two O liquid ये कन्वर्ट किसमें हो रहा है, H two O gaseous phase में। ये बात सब बच्चों को समझ में आती है। अब देखिए भाई, हम लोगों को यहाँ पर डेल्टा एच दिया हुआ है, क्या वैल्यू दे रखी है डेल्टा एच की, आप सब बच्चे देखिए। What is the value of delta E when two mole of liquid vaporize? How many mole of liquid vaporize? ये आप लिख लीजिएगा n equal to two mole, ठीक है भाई। The heat of vaporization delta H of water at hundred degree centigrade forty point seven, ये वैल्यू हमें दी हुई है फोर्टी पॉइंट सेवन किलो जूल पर मोल। तो यहां पर सारी जो कैलकुलेशन होंगी सबसे पहले एक मोल के लिए ही होंगी। चलिए for one mole, for one mole आप सभी लोग जानते हैं formula delta H equal to delta E plus delta N G R T, delta N G R T, clear. सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे डेल्टा एन जी की वैल्यू क्या होगी। देखिए कितना है delta N G, delta N G होगा वन माइनस जीरो, यानी डेल्टा एन जी की वैल्यू कितनी है वन। अब फॉर्मूला यूज करिए, डेल्टा एच की वैल्यू कितनी दी हुई है forty point seven, forty point seven equal to delta E plus delta N G कितना है वन, आर की वैल्यू कितनी है, आर की वैल्यू हम यूज करेंगे according to the value of delta H. देखो डेल्टा एच का यूनिट क्या दिया हुआ है, किलो जूल में दिया हुआ है, इसका मतलब आर की वैल्यू होगी eight point three one four into ten raise power minus three. चलिए इस वैल्यू को रखते हैं, eight into eight point three one four देखिए वैल्यू आएगी हमारे पास, आर की वैल्यू है 8.314 into ten days power minus three और टेम्परेचर कितना होगा? 373 केल्विन। देखो हमें 100 डिग्री सेंटीग्रेड दिया हुआ है, आप सब बच्चे जानते हैं केल्विन में कितना टेम्परेचर होगा, ये 373 केल्विन। तो यहां से मेरे पास डेल्टा ई की वैल्यू आ गई है 40.7 माइनस, इधर ये माइनस हो जाएगा, 40.7 माइनस 8.314 into ten days power minus three into three seventy three, और ये वैल्यू किसमें आ गई? किलो जूल में। इतनी बात सब बच्चों को समझ में आती है। Four two mole, four two mole, अब मुझे दो मोल के लिए कैलकुलेट करना है delta E, that is change in internal energy. तो आप देख सकते हैं इसको मैं delta E for two mole ऐसे लिख देता हूं, क्लियर। तो आप डेल्टा ई वैल्यू जो हमारी एक मोल के लिए आ रखी है, या ऑलरेडी आपके सामने हमने कैलकुलेट करी है, तो टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, two into forty point seven minus eight point three one four into ten raise power minus three into three seventy three, और ये वैल्यू कैलकुलेट करने के बाद आ रही है 75.2 किलो जूल। आप सब बच्चे इसको एक बार सोल्व कर लेना, कितनी वैल्यू आ रही है 75.2 किलो जूल। तो ये जो हमने प्रॉब्लम कंप्लीट करा है सब बच्चों को समझ में आया होगा। एक बार मैं पूरा फिर से बता देता हूं कैसे हमने प्रॉब्लम सोल्व किया है। देखिए इस प्रॉब्लम के अंदर H2O का वेपोराइजेशन हो रहा है, H2O liquid convert into H2O gaseous phase. यहां पर हमें डेल्टा एच की वैल्यू दे रखी है 40.7। अब हम कैलकुलेट करेंगे इसको एक मोल के लिए। हमेशा याद रखना कितने भी मोल दिए हों, अगर आपको फेज ट्रांजिशन हो या केमिकल रिएक्शन हो, केमिकल रिएक्शन में आप हमेशा एज पर स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट जाते हैं, लेकिन अगर आप कभी भी बात करते हैं फेज ट्रांजिशन की तो पहले वन मोल के लिए कैलकुलेशन करते हैं। तो ये जैसे कि फॉर्मूला आप सब बच्चे जानते हैं, delta H equal to delta E plus delta N G R T. यहां पर डेल्टा एन जी कितना होगा वन, राइट। अब वैल्यू रखते हैं, डेल्टा एच की वैल्यू कितनी 40.7 equal to delta E plus delta N G की वैल्यू कितनी वन, आर की वैल्यू कितनी 8.314 into ten power minus three, temperature कितना 373 केल्विन। तो यहां से मेरे पास डेल्टा ई की वैल्यू हो जाती है for one mole, this value is 40.7 minus 8.314 into ten power minus three into 373। Clear? So this is delta E for one mole. Problem में हमसे पूछा जा रहा है what is the value of delta E for two mole. अब मुझे टू मोल के लिए कैलकुलेट करना है, टू मोल के लिए कितना आएगा, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे इसको, तो आप टू से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, two into forty point seven minus eight point three one four into ten power minus three into three seventy three, और ये मेरे पास वैल्यू आ जाती है टू मोल के लिए 75.2 किलो जूल। क्लियर? चलिए अब हम लोग नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ चलते हैं।
देखिए अगला जो प्रॉब्लम है, एक बार सब पढ़िए इस प्रॉब्लम को। जैसे कि दिया हुआ है methane is consider to be an ideal gas, initial temperature कितना दिया हुआ है 27 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी T1 की वैल्यू है 27 प्लस 273, कितनी वैल्यू आ गई 300 केल्विन। ये वैल्यू हमारे पास आ गई 300 केल्विन एंड 1 बार प्रेशर, तो हमें प्रेशर भी दिया हुआ है initially, this is P1 and this pressure is 1 bar. Clear? देखो प्रॉब्लम में क्या बोला गया है, methane is consider to be an ideal gas, initially 27 degree centigrade, 1 bar pressure is heated at constant pressure, यानी कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर इसको हीट किया जा रहा है। तो यहां पर आप ऐड कर लीजिए कौन सा प्रोसेस है ये, आइसोबैरिक प्रोसेस, कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर हीट किया जा रहा है। इसके बाद हमें दिया हुआ है इसके अंदर constant pressure until the volume is double, volume इसमें डबल हो जाता है, यानी कि हम कैलकुलेट कर सकते हैं फाइनल टेम्परेचर क्या होगा। देखिए कैसे कैलकुलेट करेंगे, N equal to PV upon R T. Clear? अब मोल तो कांस्टेंट है। अब देखिए आप प्रेशर, इनिशियल प्रेशर कितना है 1 बार, वॉल्यूम कितना है V रखिए, आर टेम्परेचर कितना है 300। अब प्रेशर कांस्टेंट है, ऑब्वियसली 1 बार ही है, वॉल्यूम को लेकिन उसने बोला कि डबल कर दिया है 2V। यहां पर हम लोग बात करेंगे R into T final that is T two. जब हम इसको सोल्व करते हैं तो हमारे पास T2 की वैल्यू कितनी आ गई 600 केल्विन। कितनी वैल्यू है T2 की 600 केल्विन। और यहां पर हमें ये सीपी दिया हुआ है, देखो ध्यान दीजिएगा, this is CP, this value is CP, ये हमें सीपी वैल्यू दे रखी है, आप देख सकते हैं सब बच्चे, this is CP, that is molar heat capacity under constant pressure twenty point zero plus forty point eight into ten raise power minus three. तो हमें कैलकुलेट करना है, calculate molar enthalpy and molar internal energy. Clear? अब देखो कैसे कैलकुलेट होंगे, अब आप सब बच्चे ध्यान दीजिए, देखिए बहुत आसान है। हम कैलकुलेट करते हैं delta H M. Delta H M मतलब molar enthalpy, that is N CPM, N CPM D T, limit T one से T two, limit T one से टी टू। एन की वैल्यू कितनी 1। यहां पर सीपीएम की वैल्यू लगा दीजिए आप। देखो सीपीएम की वैल्यू कितनी थी हमारे पास, देखिए आप लोग 20 plus, this value is 20, 20 plus, देखो ध्यान दीजिए आप सब बच्चे, इसमें हमारे पास जो वैल्यू है 22 plus 48 into ten power minus three, this value is 22 This is 22 plus 48 into ten raise power minus three into T. एक बार चेक कर लीजिए हमें सीपीएम वैल्यू कितनी दे रखी है। सीपीएम वैल्यू है 20 plus 48 into ten raise power minus three. तो चलिए इसको आप सोल्व कर सकते हैं बहुत आसानी से। देखिए आप लोग सब बच्चे, dt into dt और टेम्परेचर की लिमिट क्या होगी, टी वन से टी टू, यानी 300 से 600। क्लियर। अब यहां पर ये वैल्यू आ जाएगी delta H M equal to 22 T two minus T one. तो डायरेक्ट कर सकते हैं T two minus T one, six hundred minus three hundred, ये वैल्यूज आ गई हमारे पास, plus 48 into ten raise power minus three into this is T square by two. आप जानते हैं सब बच्चे टी का इंटीग्रेशन क्या होगा, टी स्क्वायर बाई टू, तो ये नीचे आ जाएगा टी स्क्वायर बाई टू और यहां पे आएगा 600 का स्क्वायर माइनस 300 स्क्वायर। यहां तक सब बच्चे नोट करिए, देखिए ध्यान से आप लोग। तो जब मैं इस वैल्यू को सोल्व करूंगा तो यहां पर मेरे पास जो वैल्यू आ रही है, देखिए आप लोग इसमें कैसे सोल्व किया, delta H M equal to N C P M D T limit T one से टी टू, आपने सीपीएम की वैल्यू रख दी 22 plus 48 into ten raise power minus three T D T और लिमिट ले ली हमने 300 से 600 जो कि टेम्परेचर आया इसके अंदर। तो डेल्टा एच एम कितना आ गया, 22 600 minus 300 plus T square by two, right, T square by two. तो यानी मेरे पास वैल्यू आ गई कितनी, 600 स्क्वायर माइनस 300 स्क्वायर। इसको एक बार सिंप्लीफाई करिए, ये वैल्यू आ गई 22 इंटू 300, क्लियर, प्लस ये वैल्यू आ गई 24 इंटू 900। आप यहां पर स्क्वायर फैक्टर कर सकते हैं x square minus y square के, आप सब बच्चे जानते हैं x plus y x minus y, तो 900 इंटू 300 और यहां पर मेरे पास ये वैल्यू कितनी आ गई, देखिए आप लोग, हम कॉमन ले लेते हैं इसके अंदर 300, 300 कॉमन आ जाएगा, ये आ जाएगा 22 प्लस और ये वैल्यू आ गई 24, 24 into 24 into 900 into ten raise power minus three. अब आप देख लीजिए सब बच्चे, यहां पर हमारे पास जो वैल्यू आ रखी है सीपीएम की, ये भी दी हुई है किसमें, कैलोरीज में दी हुई है, और हमें आंसर लाना किलो कैलोरीज में। तो एक काम कर लेते हैं, 1000 से इसको डिवाइड कर देते हैं, डिवाइडेड बाई 1000, ये कैलोरीज में आ गया।
और किलो कैलोरीज में होगा 300 डिवाइडेड बाई 1000। क्लियर? ये वाली वैल्यू आ गई 22 प्लस 24 इंटू 0.9। इतना क्लियर हुआ सब बच्चों को? तो यहां से मेरे पास जो वैल्यू आ जा रही है this is around 13.08 kilo calories. कितनी वैल्यू आ गई? 13.08 किलो कैलोरीज। इसको आप सब बच्चे देख सकते हैं। बताइए सब बच्चों को समझ में आया कि नहीं डेल्टा एच कैसे कैलकुलेट होगा? एक बार फिर से बताऊं, delta H equal to N CPM D T. Molar की बात कर रहे हैं, डेफिनेटली एन की वैल्यू 1 है। टेम्परेचर ऑलरेडी हमने कैलकुलेट किए थे, आप सब बच्चे देख सकते हैं। कांस्टेंट प्रेशर के लिए N equal to P V upon R T हमने यूज किया, 1 into V by R T one जो वैल्यू थी 300, फिर 1 इंटू अब वॉल्यूम इन्होंने बोला कितना हो गया, डबल हो गया, राइट। जब वॉल्यूम डबल हुआ तो आर इंटू टी टू, तो यहां से टी टू की वैल्यू कितनी आ गई, 600 केल्विन। ये बात आप सारे बच्चों को समझ में आती है। टी टू कितना आ गया, 600 केल्विन। अब हम लोग बात कर रहे हैं यहां पर आगे मोलर, हम कैलकुलेट कर रहे हैं मोलर एंथैल्पी चेंज। कैसे आएगा मोलर एंथैल्पी चेंज? देखिए हमसे पहले पूछा गया है calculate molar enthalpy change and molar internal energy change, right. तो molar enthalpy change N CPM D T, CPM की हमने वैल्यू रख दी, उसके बाद इंटीग्रेट किया, इंटीग्रेट करने के बाद हमने टेम्परेचर की सारी वैल्यूज लगा दी, क्लियर। और आप सोल्व कर लीजिए, आप देख सकते हैं कैलकुलेशन के थ्रू ये हमारे पास आती है वैल्यू कितनी, 13.08। चलिए मैं अगले पार्ट में चलता हूं इसके। हम बात करते हैं डेल्टा यू, कैसे आएगा डेल्टा यू? हमारे पास फॉर्मूला है N C V M D T, N C V M D T, limit 300 kelvin से 600 केल्विन। अब सीवीएम की वैल्यू कितनी होती है, CPM minus R, this is CPM minus R. CPM की वैल्यू कितनी है, ये हमें दी हुई है वैल्यू ऑलरेडी। और देखिए आप सब बच्चे, सीपीएम की वैल्यू है 22 प्लस 48 इंटू टेन power minus three T. तो ये वैल्यू हमारे पास 22 प्लस 48 इंटू टेन power minus three T, ये वैल्यू किसकी है, दिस इज, ये वैल्यू है सीपीएम। और आर कितना होगा कैलोरीज में, 2, माइनस टू कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं यहां पर हमें ऑलरेडी जो वैल्यू दी गई थी calories per kelvin per mole, right. चलिए तो देखिए आप देख सकते हैं यहां पर सीवीएम की वैल्यू आ चुकी है मेरे पास, CVM equal to 20 plus 48 into ten days power minus three into T, clear. चलिए अब कैलकुलेट करते हैं delta U. N CVM, N की वैल्यू कितनी, 1, सीवीएम की वैल्यू रखिए आप, this is 20 plus 48 into ten power minus three T D T.
यहां पर वैल्यू आ जाएगी dt। तो देखिए यहां तक सब बच्चों की बात समझ में आ रही होगी। और लिमिट आएगी 300 से 600। क्लियर? अब इसको सोल्व कर लीजिएगा। Delta U equal to 20 into 600 minus 300 plus 48 by 2। आप सब बच्चे जानते हैं टी का कितना होगा, टी स्क्वायर बाई टू, और यहां पर ये वैल्यू आएगी मेरे पास 600 का स्क्वायर माइनस 300 स्क्वायर। चलिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं भाई, क्या वैल्यू आती है अपने पास, देखिए ध्यान से, इसको एक बार सब बच्चे सिंप्लीफाई करिए। This is delta U equal to 12.48 kilo calories. ये कितनी वैल्यू आई है कैलोरीज में, हमारे पास ये वैल्यूज ऑलरेडी किस में है, कैलोरीज में। इसको एक काम करते हैं, टेन डेज पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो टेन डेज पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करने के बाद वैल्यू मेरे पास किस में आ गई, किलो कैलोरीज में। अब बताएं ये प्रॉब्लम सभी बच्चे समझ गए? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये वाला प्रॉब्लम देखिए आप सब बच्चे एक बार पढ़िए। Two mole of a perfect gas undergo following process, undergo following process. क्या प्रोसेस आप देखिए, इसका ग्राफ बना लेते हैं, राइट। इधर हमने प्रेशर लिया हुआ है, इधर वॉल्यूम लिया हुआ है। ये बोले इसके अंदर two mole of a perfect gas undergo following process, reversible isobaric expansion. Isobaric expansion initial state दिया हुआ कितना, वन बार ट्वेंटी लीटर। आप देखिए सब बच्चे ध्यान से, one bar, this this pressure is one bar and volume is twenty litre. Clear? ये पहली स्टेट आ गई। इसको एक्सपेंड किया वन बार से फोर्टी लीटर और आइसोबैरिक एक्सपेंशन है, यानी आप यहां से आइसोबैरिक एक्सपेंशन के थ्रू ए से बी पर चले गए और यहां पर आप देख रहे हैं कितना वॉल्यूम है, forty litre. This is isobaric expansion. उसके बाद देखो ध्यान दीजिए, reversible isochoric change, isochoric change of state, isochoric change of state from one bar forty litre to point five bar forty litre. यानी आप समझ सकते हैं, अब यहां पर देखिए मैं दूसरे कलर से दिखाता हूं उसको। यहां पर आप देख सकते हैं ये जो प्रोसेस हुआ, देखो ध्यान दीजिए सब बच्चे इसके अंदर, ये जो प्रोसेस हुआ बी पॉइंट तक का, जहां पर कि कितना वॉल्यूम था फोर्टी लीटर, लेकिन वॉल्यूम ऑफ फोर्टी लीटर ही है चूंकि आइसोकोरिक प्रोसेस है, लेकिन प्रेशर कितना है पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव एटीएम। यहां पर पॉइंट फाइव एटीएम तक आ गए।
आप देख सकते हैं this pressure is 0.5 ATM, clear. अब हम प्रोसेस में आ गए, बी से सी तक आ गए, क्लियर। उसके बाद reversible isothermal compression, reversible isothermal compression from 0.5 bar 40 litre to 1 bar 20 litre, यानी इनिशियल स्टेट पर वापस आ गए। ये यहां पर इनिशियल स्टेट पर वापस आ गए। अब आप समझ सकते हैं हम लोग पहले ए से बी तक गए आइसोबैरिक प्रोसेस के अकॉर्डिंगली, फिर बी टू सी पे आए, clear, that is isochoric process. Then C to A, this is isothermal expansion, isothermal compressions, clear. अब जैसे कि हमें बोला गया है इस प्रोसेस के पीवी डायग्राम इसका हमें बनाना था और इसमें कौन-कौन से प्रोसेस हैं वो भी लिख देते हैं एक बार। देखिए ध्यान से, मैं प्रोसेस के नाम लिख देता हूं। दिस इज आइसोबैरिक प्रोसेस। कौन सा प्रोसेस है ये? आइसोबैरिक प्रोसेस, क्लियर। इसके बाद हम बात करते हैं this is isochoric process. This process is isochoric and this process is isothermal. This is isothermal process. Clear होता बच्चों को? अब हमें कैलकुलेट करना है, calculate work done, total heat change, calculate total work, total heat change involve in the above process. तो बहुत आसान है, देखिए आप लोग। सबसे पहली बात, ये एक साइक्लिक प्रोसेस हो गया ए बी सी ए। अब जैसे कि यहां पर मैं वर्क डन कैलकुलेट करूंगा तो डब्ल्यू टोटल कितना आएगा मेरे पास, डब्ल्यू ए बी प्रोसेस का वर्क डन आएगा plus W B C process का वर्क डन आएगा plus W C A process का वर्क डन आएगा, इतना आएगा ना। अब देखिए आप लोग यहां पर कैलकुलेट करते हैं सब वैल्यूज को अलग अलग। पहले मैं डब्ल्यू ए बी कैलकुलेट करना चाहता हूं। ये कौन सा प्रोसेस है? दिस इज आइसोबैरिक प्रोसेस। तो आइसोबैरिक प्रोसेस में ये आएगा value minus N R T two minus T one, ये आप सब बच्चे जानते हैं। आइसोबैरिक प्रोसेस का वर्क डन क्या होता है? Minus N R T two minus T one. ये आप इसको लिख सकते थे minus P external V two minus V one और P external into V two that is P V two N R T two, right. तो एन आर इसमें कॉमन आ गया, तो N R T two minus N R T one और फाइनली आ गया W A B equal to minus N R T two minus T one. अब यहां पर आप देख सकते हैं हमारे पास, बल्कि आप डायरेक्ट इसको सोल्व कर सकते हैं। देखो ध्यान दीजिए सब बच्चे इसके अंदर, W A B equal to minus P V two minus V one. क्योंकि मुझे प्रेशर और वॉल्यूम दोनों दिए हुए हैं, इसलिए मैं इसी, इसी प्रोसेस के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करेंगे। तो यहां पर आएगा माइनस पी, पी कितना है वन, P कितना है? वन बार। तो यहां पर वॉल्यूम कितना है आपके पास? 40 litre, V two, forty minus twenty, forty minus twenty, तो ये वैल्यू आ जाती है मेरे पास W A B equal to minus twenty bar litre, minus twenty bar litre. सब बच्चों को समझ में आता है? क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। W C A W B C, ये प्रोसेस कौन सा है? दिस इज आइसोकोरिक प्रोसेस, और आइसोकोरिक प्रोसेस के अंदर वर्क डन कितना होगा? जीरो। हम कैलकुलेट करेंगे डब्ल्यू सी ए प्रोसेस, ये कौन सा प्रोसेस है? रिवर्सिबल आइसोथर्मल कंप्रेशन, और इसका वर्क डन क्या होगा? Minus N R T L N V two by V one. Clear? NRT को हम क्या लिख सकते हैं? पी इंटू वी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत ही वाली बात नहीं है। तो NRT equal to P into V, this is one into twenty, तो माइनस ट्वेंटी आ जाएगा L N V two minus V one, V two कितना? ट्वेंटी, वी टू कितना? ट्वेंटी, और ये कितना? फोर्टी। क्लियर? तो ये वाली वैल्यू आ गई मेरे पास L N two, twenty L N two, तो W C A equal to twenty L N two, और एल एन टू की वैल्यू कितनी है? पॉइंट सेवन। तो ये वैल्यू आ गई मेरे पास ट्वेंटी इंटू, देखो ध्यान दीजिए सब बच्चे, ये वैल्यू आ जाती है twenty, twenty into zero point seven. Clear? Twenty into zero point seven. N R T की वैल्यू मैंने कितनी रखी है? ट्वेंटी इंटू वन, करेक्ट? तो ये वाली वैल्यू आ गई फोर्टीन। कितनी वैल्यू आ गई है? फोर्टीन। यहां तक सब बच्चों को समझ में आता है? क्लियर? अब वर्क डन कैलकुलेट कर लेते हैं आगे, देखिए ध्यान से। अब W total, W total calculate करेंगे, W A B plus W B C plus W C A. देखिए डब्ल्यू ए बी की वैल्यू कितनी है, एक बार चेक कर लेते हैं। डब्ल्यू ए बी की वैल्यू हमारे पास माइनस ट्वेंटी, डब्ल्यू ए बी की वैल्यू है माइनस ट्वेंटी, डब्ल्यू बी सी कितना है? जीरो, और ये कितना है? फोर्टीन। ये वैल्यू आ गई minus six bar litre. Clear हुआ? अब कैलकुलेट कर लेते हैं डब्ल्यू टोटल कितना होगा, माइनस सिक्स इंटू हंड्रेड। आप जानते हैं one bar litre equal to hundred joule. मैं लिख देता हूं आप लोगों के लिए, one bar litre equal to hundred joule. Clear? Value को रखिए आप, तो डब्ल्यू टोटल आ गया मेरे पास कितना? Minus six hundred joule, right. अब हम लोग क्या करने जा रहे हैं, दिस इज डब्ल्यू टोटल। अब हमारे पास साइक्लिक प्रोसेस है, साइक्लिक प्रोसेस में डेल्टा यू की वैल्यू कितनी है? Delta U total equal to Q total plus W total.
देखिए ध्यान से, delta U total equal to Q total plus W total. This is cyclic process A B C A. We consider this is cyclic process. हम लोग एक साइक्लिक प्रोसेस को कंसीडर कर रहे हैं जो कि ए बी सी ए है। तो साइक्लिक प्रोसेस में आप सारे बच्चे जानते हैं डेल्टा यू टोटल कितना, zero, this value is zero. तो यहां से क्यू टोटल आ जाएगा मेरे पास minus W total minus minus plus six hundred joule. तो यहां से आप लिख लीजिए क्यू की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स हंड्रेड जूल। चलिए वापस आते हैं प्रॉब्लम के ऊपर। आप देख लीजिए मुझे क्या क्या कैलकुलेट करना था, work done, total heat exchange, Q. एक बार मैं दोबारा से बता देता हूं ये प्रॉब्लम हमने सोल्व कैसे किया है। देखिए बहुत ही आसान है। जैसे कि इन्होंने दिया हुआ कि two mole of a perfect gas undergoes following process. पहला प्रोसेस है A to B, this is isobaric expansion, जिसके अंदर वॉल्यूम कितना ट्वेंटी लीटर से forty litre under constant pressure. उसके बाद आइसोकोरिक, आइसोकोरिक के अंदर आप देख सकते हैं यहां पर प्रेशर कितना हो गया वन से पॉइंट फाइव, और फिर C to A, this is reversible isothermal compression, जिसमें वॉल्यूम हुआ फोर्टी लीटर से ट्वेंटी लीटर, राइट। अब हमें डब्ल्यू टोटल कैलकुलेट करना है। डब्ल्यू टोटल कैसे आएगा ये आप जानते हैं, W total equal to W A B plus W B C plus W C A, clear. तो यहां से वैल्यू आ गई W total equal to W A B plus W B C plus W C A. W A B कितना होगा, minus P V two minus V one, यानी कि minus one into forty minus twenty. तो यहां से मेरे पास डब्ल्यू ए बी की वैल्यू आ गई minus twenty bar litre. W B C कितना होगा, जीरो। क्यों जीरो होगा? Because this is isochoric process. अब W C A, C A process is reversible isothermal compression. Work done क्या होगा, minus N R T L N V two by V one, clear. अब यहां पर हम क्या करेंगे, एनआरटी की वैल्यू पी इंटू वी रख देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और पी की वैल्यू कितनी है वन, वॉल्यूम कितना है यहाँ पर ट्वेंटी, तो यहाँ पर ये वैल्यू आ गई एनआरटी की twenty, L N twenty divided by forty. इसको सिंप्लीफाई करने के बाद मेरे पास वैल्यू आ जाती है W C A twenty L N two, clear. अब यहां पर एल एन टू की वैल्यू हमारे हमें दी हुई है कितना, पॉइंट सेवन, ये वैल्यू रखिए twenty into point seven equal to fourteen. तो अब हमने हर एक प्रोसेस के अंदर वर्क डन कैलकुलेट कर लिया है। अब देखिए यहां पर हम लोग जो है टोटल वर्क डन कैलकुलेट करने जा रहे हैं, W A B plus W B C plus W C A. W A B कितना माइनस ट्वेंटी, डब्ल्यू बी सी कितना जीरो, ये ऑलरेडी आइसोकोरिक प्रोसेस था।
डब्ल्यू सी ए कितना? 14। यहां पर पूरे साइक्लिक प्रोसेस के अंदर जो वर्क डन हमारे पास आया है that is minus six bar litre, और आप जानते हैं 1 bar litre equal to 100 joule. तो इससे मेरे पास वैल्यू आ गई जूल के अंदर माइनस सिक्स इंटू हंड्रेड, ये वैल्यू आपके पास जूल में आ गई। और फाइनली डब्ल्यू टोटल आ चुका है माइनस सिक्स हंड्रेड जूल। अब हम बात करने जा रहे हैं डेल्टा यू टोटल। क्या होगा delta U total? Q total plus W total. Delta U total कितना साइक्लिक प्रोसेस के लिए? जीरो, राइट। अब यहां से आप बता सकते हैं Q total equal to minus W total and this value is 600 joule. तो यहां से Q की वैल्यू कितनी आ गई? 600। क्लियर हुआ सब बच्चों को? चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम पे चलते हैं। देखिए ये जैसा कि ये प्रॉब्लम है, इसके अंदर हमें डायग्राम भी दिया हुआ है। A monoatomic ideal gas, a monoatomic ideal gas of 2 moles is taken through a reversible cyclic process, जैसे कि हमें दिया हुआ है from A as shown in the figure. Clear? The volume ratio are VB upon VA, ये मैं वैल्यू दे रखी है, एक बार लिख लीजिएगा। VB upon VA की वैल्यू 2 दी हुई है। अगर मैं VA को V ले लेता हूं तो मेरे पास VB की वैल्यू कितनी आ गई, ये आप देख सकते हैं सब बच्चे, 2V। कोई डाउट? फिर आगे दिया हुआ है VD upon VD upon VA, VA की वैल्यू V रखिए, VD upon VA equal to 4, तो यहां से बता सकते हैं VD equal to 4V। इतनी बात सब बच्चों को समझ में आ गई। चलिए, if temperature at TA, TA का टेम्परेचर दिया हुआ हमें कितना, TA is given 27 degree centigrade, that is 300 kelvin. Clear हुआ? Calculate the temperature at point B. अब हमें TB की वैल्यू बतानी है, TB की वैल्यू इसके अंदर कितनी होगी, राइट। अब देख लीजिए आप इसके अंदर, देखिए बहुत आसान है, आप देख सकते हैं ए बी प्रोसेस, V और T ग्राफ में स्ट्रेट लाइन है पासिंग थ्रू ओरिजिन, इसका मतलब प्रेशर इज कांस्टेंट, तो we can say that this A B process is, कैसा प्रोसेस होगा A B? Isobaric process. This is isobaric process. Clear? जब ये आइसोबैरिक प्रोसेस है तो हम बता सकते हैं VA upon TA, देखो ध्यान दीजिए मैं कलर चेंज कर लेता हूं यहां पर, ये आएगा VA upon VB equal to TA upon TB, ये वैल्यू रखेंगे। देखो VA की वैल्यू कितनी है, VA की वैल्यू में दी हुई है 300, सॉरी VA की वैल्यू कितनी, V, V A की वैल्यू है वी, वी बी की वैल्यू कितनी है टू वी, टी ए की वैल्यू कितनी है थ्री हंड्रेड और टी बी हमें कैलकुलेट करना है, आप कैलकुलेट कर लीजिए। देखो टी बी कितना जा रहा है हमारे पास, इसको सोल्व करने के बाद T B equal to six hundred kelvin. एक बार सारे बच्चे इसको नोट करिए, T B equal to six hundred kelvin. देखिए आंसर भी चेक कर सकते हैं साथ साथ। टी बी हमें कितना दिया हुआ है सिक्स हंड्रेड केल्विन, राइट। तो पहला पार्ट सब बच्चे समझ गए, T B equal to six hundred kelvin, right. अब हमसे पूछा जा रहा है हीट एब्जॉर्ब और release by the gas in each process. हर एक प्रोसेस में आपको हीट बतानी है। तो चलिए अब हम इनकी जो प्रोसेस है वो आइडेंटिफाई कर लेते हैं ना, कौन कौन से प्रोसेस हैं। तो सबसे पहले जो प्रोसेस आया है A B process, A B process, A B process is isobaric process. This A B process is isobaric. देखो ध्यान देना, आइसोबैरिक प्रोसेस के अंदर ये हमें इन्होंने दिया हुआ मोनोएटॉमिक गैस, राइट। अब मोनोएटॉमिक गैस दिया हुआ तो हम इसका सीवीएम तो कैलकुलेट कर ही लेंगे ना। सीवीएम की वैल्यू कितनी, three by two R. CVM equal to three R by two. और सीपीएम कितना होगा आप जानते हैं, सीवीएम प्लस आर यानी five R by two. CPM equal to five R by two. अब मैं एक एक प्रोसेस की बात करूंगा यहां पर और इसको लेके चलेंगे। देखो सब बच्चे ध्यान देंगे, मुझे हीट एब्जॉर्ब कैलकुलेट करने हैं और फिर टोटल वर्क डन भी बताना है फाइनली। चलिए देखो ध्यान दीजिए, हम बात करने जा, जा रहे हैं यहां पर प्रोसेस ए बी की। ए बी प्रोसेस कैसा था हमारा, this is isobaric process, clear. अब आप बता सकते हैं Q A B equal to N C P M D T, और टेम्परेचर रेंज क्या होगी, टी ए से टी बी होगा। एक बार मोल चेक कर लीजिए कितने मोल हैं, राइट। देखो मोल कितने हैं इसके अंदर, टू मोल। तो याद रखना यहां पर एन की वैल्यू कितनी ले रही है, टू मोल। तो टू मोल ले लेते हैं इसके अंदर। देखिए आप लोग इसके अंदर, इसमें N equal to two, CPM की वैल्यू कितनी है चेक कर लीजिए। सीपीएम की वैल्यू है, CPM is five R by two, तो यहां पे वैल्यू रखते हैं five R by two into D T, और लिमिट होगा थ्री हंड्रेड से सिक्स हंड्रेड। क्लियर। वैल्यू सोल्व करते हैं, Q A B equal to two into five R by two into six hundred minus three hundred, this value is six hundred minus three hundred, two से टू चला गया, ये वैल्यू कितनी हो गई फाइव। आर की वैल्यू कैलोरीज में ले लेते हैं टू, आर की कितनी वैल्यू ले रहे हैं आप कैलोरीज में two, clear, calories per mole per kelvin, right. ये आर की वैल्यू रख लेते हैं यहाँ पर, तो ये वैल्यू आ गई ten into three hundred equal to three thousand. एक बार चेक कर लीजिए, ये इस प्रोसेस के अंदर ये हमारे पास जो वैल्यू आ रही है क्यू ए बी कितना आ रहा है थ्री थाउजेंड। एक बार चेक करिए इसको, कितनी वैल्यू आ रही है थ्री थाउजेंड कैलोरीज में। अब बताओ सब बच्चे समझ गए कि नहीं? तो क्यू ए बी आ गया अपने पास। चलिए इसके बाद अब मुझे कैलकुलेट करना है बीसी प्रोसेस। आप देखो ध्यान दीजिए, बीसी प्रोसेस कैसा है, this is isothermal process, temperature constant है ना। तो चलिए, तो यहां पर आ जाएगा आपके पास। अब बीसी प्रोसेस की बात करेंगे, this is isothermal process, right. Isothermal process के लिए डेल्टा यू की वैल्यू कितनी होती है zero, and this value is Q B C plus W B C. तो यहां से आप डब्ल्यू बी सी कैलकुलेट कर सकते हैं। डब्ल्यू बी सी कितना होगा, minus N R T L N V two by V one, minus N R T L N V two by V one. अब आप एक बार चेक कर लीजिए, एन कितने मोल दिए हुए हैं, दो मोल। देखिए एन कितने मोल हैं, टू मोल, राइट। देखो ध्यान दीजिए आप लोग यहाँ पर, ये वैल्यू आएगी मेरे पास माइनस टू, आर की वैल्यू टू, और क्योंकि बीसी प्रोसेस है तो टेम्परेचर बी वाला ले, लेना पड़ेगा हमें, कितना six hundred, this is six hundred L N. अब देखो वी टू कितना है, एक बार चेक कर लीजिए, सी पॉइंट के ऊपर कितना वॉल्यूम है आप देख सकते हैं, वी डी कितना वॉल्यूम है, वी डी यानी कि फोर वी, राइट। तो ये वॉल्यूम है हमारे पास फोर वी, और बी के ऊपर कितना वॉल्यूम है टू वी, ये मैं दिया हुआ है, तो आप देख लीजिए एक बार, ये वॉल्यूम है फोर वी, ये वॉल्यूम है टू वी, तो यहां से वैल्यू आ गई minus four into six hundred into L N two, L N two कितना पॉइंट सेवन, तो यहां से वैल्यू आ गई minus twenty four hundred into zero point seven. ये वैल्यू मेरे पास किसमें आ गई, जूल में आ गई। इतनी बात सब बच्चों को समझ में आ रही, सॉरी कैलोरीज में आ गई। तो आप बता सकते हैं मेरे पास वैल्यू आती है Q B C equal to minus minus plus, क्योंकि डब्ल्यू की वैल्यू माइनस में आ रही है, माइनस माइनस प्लस, ये वैल्यू आ गई twenty four hundred into point seven. एक बार चेक कर लीजिए, ये वैल्यू आ रही है वन सिक्स सिक्स थ्री, चेक कर लीजिए वन सिक्स सिक्स थ्री आती है कि नहीं आती है। आप मल्टीप्लाई करिए, देखो ध्यान दीजिए, क्यू बी सी ये आ जाएगा zero zero one six eight three, one six eight zero. Clear? हमने उन्होंने point six nine three value ली होगी, बहुत आसान है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर जो है वन सिक्स सिक्स थ्री और हमारी वैल्यू आ रही है वन सिक्स, चेक करिए एक बार वैल्यू कितनी आ रही है, वन सिक्स एट जीरो। ये डिफरेंस हमने एल एन टू की वैल्यू ले ली है कितनी, पॉइंट सेवन। अगर पॉइंट सिक्स नाइन थ्री लोगे तो यही वैल्यू हो जाएगी, तो इसको पॉइंट सिक्स नाइन थ्री रख लीजिए आप लोग, जो इसमें लिया हुआ है इन्होंने एज इट इज। देखिए आप लोग इसके अंदर जीरो पॉइंट सिक्स नाइन थ्री ये वैल्यू सोल्व कर लीजिए और ये वैल्यू आ रही है W B C equal to minus one six six three calories. तो यहां से क्यू की वैल्यू आ गई वन सिक्स सिक्स थ्री कैलोरीज। तो आप एक बार ये भी आंसर चेक कर लीजिए, हमारे पास वैल्यू कितनी आ रही है क्यू वन सिक्स सिक्स थ्री। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए W हमारे पास आ रहा था minus N R T L N V two by V one, तो यहां से मेरे पास क्यू बी सी, क्यू बी सी की वैल्यू कितनी आ रही है माइनस, देखो ध्यान दीजिए माइनस वन सिक्स सिक्स थ्री, ये क्यू बी सी आ जाएगा माइनस साइन के साथ में। W is minus one six six three and W is one six six three calories. इतना पॉइंट क्लियर हुआ सब बच्चों को? तो बीसी प्रोसेस के अंदर हमने क्यू भी कैलकुलेट कर लिया है और वर्क भी कैलकुलेट कर लिया है। अब देखिए अब कौन सा प्रोसेस है, अब इसके अंदर सीडी प्रोसेस की बात करेंगे, राइट। सीडी प्रोसेस में आप देख रहे होंगे वॉल्यूम चेंज, वॉल्यूम कांस्टेंट है। This process is isochoric process. चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां पर ये हमारे पास प्रोसेस कौन सा है, सीडी प्रोसेस। देखो हमने ए बी प्रोसेस की बात की, बीसी प्रोसेस की बात करी, अब सीडी प्रोसेस की बात करते हैं। This is isochoric process, right. Isochoric process के अंदर आपको कैलकुलेट करना है क्यू सी डी। डायरेक्ट फॉर्मूला है N CVM D T limit T one से टी टू, यानी अब टेम्परेचर जाएगा 600 केल्विन टू 300 केल्विन, ये आप वैल्यू रखो। यहां पे टेम्परेचर आएगा 600 केल्विन टू 300 केल्विन। आप देख सकते हैं, देखिए आप लोग इसमें एक बार अगर आप सी पॉइंट के ऊपर टेम्परेचर देखेंगे, दिस इज टीबी यानी 600 केल्विन, और यहाँ पे टेम्परेचर कितना है 300 केल्विन। तो चलिए वैल्यू आगे हम लोग बढ़ते हैं इसके अंदर। तो 600 केल्विन टू 300 केल्विन, और सीवीएम की वैल्यू कितनी है ये भी चेक कर लीजिए। सीवीएम की वैल्यू अपने पास है थ्री आर बाई टू, तो ये वैल्यू रखते हैं थ्री आर बाई टू, तो ये आ गया 2 मोल है 600 से 300, और सीवीएम कितना है थ्री आर बाई टू, तो यहाँ पे वैल्यू रखिए three R by two D T, right. और सिंप्लीफाई करके आ जाएगा आपके पास ये equal to three R into three hundred minus six hundred, right. और ये वैल्यू आ रही है Q C D equal to this value is minus three hundred into three into two, यही वैल्यू आ रही है ना। तो this value is minus eighteen hundred, minus eighteen hundred calories. एक बार चेक करिए आप लोग, Q C D process, yes this is minus eighteen hundred. Clear हो सब बच्चों को? चलिए इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला प्रोसेस आते हैं कौन से वाला, डीए प्रोसेस। ये प्रोसेस भी आपका रिवर्सिबल आइसोथर्मल प्रोसेस है। तो ये आएगा DA, DA process. This DA process is isothermal process. इस आइसोथर्मल प्रोसेस के अंदर आप जब क्यू कैलकुलेट करने जाओगे तो डेल्टा यू तो जीरो ही आएगा। Delta U equal to zero, delta U equal to zero equal to Q DA plus W DA, ये वैल्यू आएगी, दिस इज जीरो। तो यहां से मेरे पास क्यू डी ए की वैल्यू आ चुकी है माइनस डब्ल्यू डी ए। अब मुझे डब्ल्यू डी ए कैलकुलेट करना है। डब्ल्यू डी ए कितना होगा, W D A equal to W D A equal to minus N R T, minus N R T L N V two by V one. अब एन कितना है, 2 मोल है, तो माइनस टू, आर की वैल्यू कितनी है 2, और टेम्परेचर कितना है यहाँ पर 300 केल्विन, तो into 300 L N V two, A का जो वॉल्यूम है दैट इज वी, और इसका वॉल्यूम कितना है फोर वी। क्लियर? तो यहां से आपके पास डब्ल्यू डी ए की वैल्यू आ जाएगी W D A equal to minus four hundred minus twelve hundred minus 1200 into L N one by four, that is L N four, minus minus plus L N four, L N four को लिख सकते हैं two L N two, this value is 2400 L N two, और एल एन टू की वैल्यू रख दीजिए 0.693। तो यहां से आपके पास, मैं इधर लिख देता हूं आप लोगों के लिए डब्ल्यू डी ए, देखिए डब्ल्यू डी ए की वैल्यू आ जाएगी डब्ल्यू डी ए इक्वल टू कितना, 2400 इंटू 0.693। अब आप एक बार जब डब्ल्यू क्यू डी ए लिखेंगे, Q D A equal to minus W D A, यही वैल्यू आएगी, और वैल्यू रखिएगा माइनस 2400 इंटू 0.693, 0.693, क्लियर। ये वैल्यू आ गई हमारे पास। एक बार सोल्व कर लीजिए इसको भी। तो हमारे पास क्यू डी ए देखिए वैल्यू कितनी आ रही है, 2400 इंटू माइनस 0.693, ये वैल्यू आ रही है। तो यहां से देख लीजिए तो क्यू डी ए भी आ गया हमारे पास। अब हमें कैलकुलेट क्या करना है इसके अंदर, एक बार प्रॉब्लम को देख लीजिए। हीट एब्जॉर्ब और release by the gas in each process, ये हम कैलकुलेट कर चुके हैं, क्लियर। इसके बाद है total work done by the gas during the complete cycle. चलिए, तो बहुत आसान है, देखिए ध्यान से आप सब बच्चे इसको। जब आप टोटल वर्क डन कैलकुलेट करेंगे तो टोटल वर्क डन के लिए आप फिर से जो प्रोसेस यूज करने जा रहे हैं, कौन सा प्रोसेस आएगा आपके पास, मैं यहीं पे लिख देता हूं इसको, देखिए ध्यान से। ये प्रोसेस हमारे पास A B C D A process, this is cyclic process. For cyclic process delta U total equal to Q total plus W total, और डेल्टा यू टोटल कितना हो गया, जीरो। तो यहां पर मेरे पास डब्ल्यू टोटल की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस क्यू टोटल। आप लिख सकते हैं W total equal to minus Q total में Q A B plus Q B C plus Q C Q C D plus Q D A, ये सारी वैल्यू रख दीजिए। देखो कितनी वैल्यू आती है, डब्ल्यू टोटल इक्वल टू, देखो ध्यान दीजिए ये वैल्यू आ रही है हमारे पास क्यू ए बी। एक बार क्यू ए बी की वैल्यू कैलकुलेट करिए, क्यू ए बी आ रही थी कितनी, 3000, राइट। तो वैल्यू रखते हैं यहाँ पर, ये वैल्यू है 3000। क्यू बी सी देखिए कितना आ रहा था, एक बार चेक कर लीजिए इसको भी। Q B C, Q B C हमारे पास आ रहा था 1663, क्लियर।
plus one six six three और क्यू सी डी देखिए कितना आ रहा था, क्यू सी डी की वैल्यू आ रही थी हमारे पास माइनस एटीन हंड्रेड, तो देखिए इसको भी माइनस एटीन हंड्रेड, क्लियर। और ये वैल्यू कितनी आ रही थी, Q D A, Q D A value आ रही थी अपने पास minus twenty four hundred into point six nine three. तो आप देख सकते हैं पॉइंट सेवन से भी ले सकते हैं इसको डायरेक्ट। तो देखो ध्यान दीजिए, ये वैल्यू हो जाएगी अपने पास minus twenty four hundred into zero point six nine three, clear. ये वैल्यू एक बार सब बच्चे नोट करिए जरा। तो देखिए ध्यान से, हमारे पास क्यू टोटल ये वाली वैल्यू कितनी आ रही है, तो यहां से आप कैलकुलेशन कर सकते हैं इसके अंदर। तो ये आ जाएगा आपके पास डब्ल्यू टोटल इक्वल टू, चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे, इतना सब बच्चे समझ गए। तो यहां से आपके पास डब्ल्यू टोटल आ गया होगा ये वाली वैल्यूज, और यहां से क्यू टोटल आप कैलकुलेट कर सकते हैं, Q total equal to minus W total. इस टाइप से आप ये आंसर निकाल सकते हैं। बताइए सभी बच्चों को प्रॉब्लम समझ में आ गया या नहीं? चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद देखो ये हमें प्रॉब्लम दिया हुआ ये वाला, एक बार सब बच्चे पढ़िए प्रॉब्लम को। Two mole of an ideal gas undergo isothermal compression along three different path. Reversible compression two bar four litre से final pressure this is twenty bar. मतलब अलग अलग इन्होंने हमें इसमें पाथ दिए हुए हैं। कहने का मतलब ये है, आप ऐसा समझ सकते हैं। अब यहां पर आप जैसे मैं अगर यहां पर एक पेज क्रिएट कर लेता हूं तो देखिए जैसे कि यहां से आप पीवी डायग्राम बनाते हैं, इधर आपने पी लिया हुआ है, इधर आपने वी लिया हुआ है, राइट। तो देखिए सबसे पहला, सबसे पहले टू मोल है, इनिशियल प्रेशर कितना है टू, टू बार, और फाइनल प्रेशर कितना है ट्वेंटी बार। तो यहां से देखिएगा इनिशियल प्रेशर कितना है इनिशियल प्रेशर कितना है यहाँ से देख सकते हैं टू, क्लियर। और यहाँ पे वॉल्यूम कितना है, ये पॉइंट है हमारे पास, this is four, this is four litre. एक बार चेक कर लीजिए कितने लीटर है, yes four litre. Final pressure twenty bar, देखिए ध्यान से, final pressure twenty bar, this is twenty bar final pressure. देखो ध्यान दीजिए आप इसके अंदर हम लोग ऐसे डील करेंगे इसको। पहले इसका एक सिंपल डायग्राम बनाते हैं, क्लियर। इधर हमने P लिया हुआ है, इधर हमने V लिया हुआ है, ठीक है। फिर यहां पर आप देखिए स्टार्टिंग में आपने यहां पर प्रेशर कितना लिया हुआ है, स्टार्टिंग में प्रेशर कितना है एक बार चेक कर लीजिए। Pressure is two bar and volume is four litre, right. Pressure is two bar, volume is four litre and this is the point. ये हमारा पॉइंट है, इनिशियल पॉइंट ए। इसके बाद फाइनल जो स्टेट आ रही है सिस्टम की, प्रेशर लिया हुआ है कितना, ट्वेंटी बार, तो वॉल्यूम कितना होगा, because this is isothermal process we use this formula P one V one equal to P two V two, P one V one equal to P two V two. P one कितना है, P one is two, volume four, P two twenty, volume we have to calculate. Volume कितना है हमारे पास यहाँ पर zero point four litre, clear. This volume is zero point four litre. तो यहाँ पर आप दिखा सकते हैं ये इसकी स्टेट आ गई, तो फाइनल वॉल्यूम आ गया अपने पास zero point four litre, clear हुआ यहाँ तक। और ये हमारे पास एक फाइनल पॉइंट आ गया। अब हमें स्टेट ए से स्टेट बी तक जाना है। इस स्टेट के अंदर जाने के जो तरीके हमें बताए गए हैं, पहला जो तरीका बताया गया आप देख सकते हैं, पहला तरीका है reversible compressions, reversible compression, clear. तो रिवर्सिबल कंप्रेशन के अंदर आप देख सकते हैं, इसके अंदर देखिए ध्यान से सब बच्चे, रिवर्सिबल कंप्रेशन मैं ये प्रोसेस ऐसे बना देता हूं सब बच्चों के लिए। आप यहां पर इस प्रोसेस के थ्रू ए टू बी पे गए हैं, this is reversible आइसोथर्मल कंप्रेशन। ये ऐसा प्रोसेस हमारे पास रिवर्सिबल आइसोथर्मल कंप्रेशन। अब मुझे यहाँ पे वर्क डन कैलकुलेट करना है। बहुत सिंपल तरीका है वर्क डन का, आप जानते हैं W equal to minus N R T L N V two by V one. Clear? अब हमारे पास देखना टेम्परेचर है कि नहीं, एक बार चेक कर लेते हैं। Two mole of an ideal gas, N R T की वैल्यू मैं यूज कर सकता हूं पीवी से। क्लियर? वो आ सकती है, आप सब बच्चे समझते हैं। एनआरटी की वैल्यू ले सकते हैं पीवी से। पी कितना है? Two into four, ATM litre में आ जाएगा। तो ये मेरे पास आ गया minus two into four, right, L N V two, V two कितना है? पॉइंट फोर, आप देख सकते हैं V two is point four, V two is point four, V one is four. Clear? ये वैल्यू मैं लिख सकता हूं W equal to eight L N ten. Clear? L N ten को कितना लिख सकते हैं आप जानते हैं, L N ten two point three zero three, तो this value is W equal to eight into two point three zero three into log ten into log ten. Log ten की वैल्यू कितनी? वन। तो यहां से मेरे पास जो वर्क डन आता है this is eight into two point three zero three. ये जो वर्क डन आ रहा है ये किसमें आ रहा है? एटीएम लीटर में आ रहा है, याद रखना किसमें आ रहा है ये? एटीएम लीटर में। तो देखो ध्यान दीजिए आप लोग, यानी बार लीटर में कितना वर्क डन आएगा? बार लीटर में। एक बार चेक कर लीजिए कितनी वैल्यू आ रही है। ये वैल्यू आएगी आपके पास eighteen point W equal to eighteen point four two, eighteen point four two bar litre. तो देखो जो पहले वाला पाथ था, जो पहले वाला पाथ था हमारे पास रिवर्सिबल आइसोथर्मल, उसमें हमारे पास वैल्यू आ गई 18.42 बार लीटर। इतना क्लियर हुआ सब बच्चों को? चलिए इसके बाद हम लोग बात करते हैं इसी के अंदर इसका सेकंड पाथ पे आते हैं, एक पेज क्रिएट कर लेते हैं। अब यहां पर देखो ध्यान देंगे, मैं फिर से वो डायग्राम बनाता हूं, एक बार चेक कर लीजिए। अगले वाला पाथ कौन सा है? Single stage compression against constant external pressure of 20 bar. देखिए कैसे आएगा ये, अब ध्यान देना आप सब बच्चे। यहां पर इसका भी डायग्राम बनाते हैं, पीवी डायग्राम्स। देखो ये इरिवर्सिबल प्रोसेस है, इरिवर्सिबल प्रोसेस का ग्राफ तो प्लॉट नहीं कर सकते, लेकिन इसका वर्णन तो दिखा सकते हैं ना। चलिए इसका वर्णन दिखाते हैं। इधर आपने पी लिया हुआ है, इधर वी लिया हुआ है। ये जो इनिशियल स्टेट थी, इस इनिशियल स्टेट के ऊपर, ये जो इनिशियल स्टेट है, यहां पर आप देख सकते हैं कितना हमने कैलकुलेशन किया हुआ था, यहां पर वॉल्यूम था 4 लीटर हमें दिया हुआ है, प्रेशर कितना था 2 बार, क्लियर। उसके बाद प्रेशर कहां तक चला गया, 20 बार तक। प्रेशर कहां तक चला गया, 20 बार। तो यहां पर कहीं इस टाइप से ये प्रेशर दिखा सकते हैं 20 बार। इस समय वॉल्यूम कितना होगा, 0.4, ये भी हमने कैलकुलेट किया ही था। तो अब वर्क डन क्या होगा, अब वर्क डन होगा, आप सब बच्चे समझते हैं, ये जो एरिया अंडर द कर्व है, this area under the curve represent to the work done, clear. और ये वैल्यू आएगी W equal to, W equal to plus A, plus A क्यों आया, बिकॉज दिस इज कंप्रेशन, और वर्क डन कैसा आएगा, positive, and this value is area under the curve, that will be 20 into 20 into 4 minus 0.4, 4, 4 minus 0.4, and this value is 20 into 3.6 equal to 72 bar liter. कितना वर्क आया, 72 बार लीटर। एक बार चेक करिए, तो ये वर्क डन आ गया हमारे पास 72 बार लीटर। अब हम थर्ड पार्ट की बात करते हैं, टू स्टेज कंप्रेशन है, राइट। इस बार क्या है, two stage compression consisting, consisting initially of compression against a constant external pressure of 10 bar, यानी बीच में कोई इंटरमीडिएट प्रेशर लिया हुआ है 10 बार। चलिए इसको भी सोल्व करते हैं, ध्यान दीजिए इसके अंदर, इसको भी सोल्व करते हैं हम लोग। यहां पे देखिए, इसका भी पीवी डायग्राम बना लेते हैं, राइट। देखिए ऐसे बना लेते हैं पीवी डायग्राम इसका, सब बच्चे देखो ध्यान दें, राइट। यहां पर कितना प्रेशर दिया हुआ है, 2 बार। ये प्रेशर कितना है, यहां पर प्रेशर दिया हुआ है बार में, ये प्रेशर कितना है, 20 बार। यहां पे वॉल्यूम कितना है, 4 लीटर। यहां पे वॉल्यूम कितना है, 0.4 लीटर, क्लियर। अब एक इन्होंने इंटरमीडिएट स्टेज ली हुई है, उस इंटरमीडिएट स्टेज के अंदर प्रेशर लिया हुआ है कितना, 10 बार, राइट। तो चलिए यहां पर हम देख लेते हैं वॉल्यूम कितना आएगा, P, PV equal to NRT, right. NRT is constant. Initially pressure 2, volume कितना 4, फिर उन्होंने प्रेशर ले लिया 10। अब हमें वॉल्यूम कैलकुलेट करना है, तो यहां से वॉल्यूम की वैल्यू कितनी आ गई, 0.8। ये बात सब बच्चों को समझ में आती है, 0.8। तो कहीं बीच में यहाँ पे पॉइंट होगा, तो आप इस पॉइंट को दिखा सकते हैं।
यहां पर देखो ध्यान दीजिए, यानी आप समझ सकते हैं यहां पर कोई वॉल्यूम 0.8 लीटर रहा होगा और ये प्रेशर कितना रहा होगा 10 बार। अब आप देखो सारे बच्चे ध्यान दीजिए, अब वर्क डन कैसे आएगा। देखिए एक वर्क डन तो ये आएगा, यहां मैं शेडेड एरिया प्लॉट कर रहा हूं, ध्यान देना सब बच्चे। एक तो ये एरिया आएगा, एक एरिया कौन सा आएगा, ये वाला। ये मैं एरिया येलो लाइन से ऐसे प्लॉट कर दे रहा हूं, देखो ध्यान देना सभी लोग, ये वाले एरिया आएंगे। क्लियर? तो यहां पर वर्क डन आएगा, क्योंकि कंप्रेशन है ऑब्वियसली पॉजिटिव आएगा, और दोनों एरिया को ऐड कर दो तो ये आएगा ten into four minus zero point eight plus twenty into zero point eight minus zero point four. Clear? अब सोल्व करिए इसको, और ये वैल्यू आ गई कितनी, 3.2 यानी 32 प्लस ये वाली वैल्यू कितनी आ गई, 20 into point four, twenty into point four eight plus eight, तो ये वैल्यू आ गई मेरे पास 40 बार लीटर। तो यहां पे आप देख रहे होंगे हमारे पास बेसिकली यहां पर तीन डिफरेंट पाथ के अकॉर्डिंगली हम वर्क डन कैलकुलेट किया है, राइट। अब मैं एक बार इसको रिपीट करूंगा फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। क्लियर? देखिए ध्यान से आप एक बार प्रॉब्लम पढ़िए सब बच्चे, क्या प्रॉब्लम था? Two mole of an ideal gas undergo isothermal compression along three different path. पहला रिवर्सिबल कंप्रेशन दिया हुआ है, प्रेशर दिया हुआ है 2 बार, इनिशियल वॉल्यूम दिया हुआ है 4 लीटर, और हमें फाइनल प्रेशर 20 बार तक गए, उसको हमने कंप्रेस कर दिया। पहला जो पाथ है रिवर्सिबल आइसोथर्मल वाला पाथ है, रिवर्सिबल आइसोथर्मल कंप्रेशन है। दूसरा जो पाथ दिया हुआ है वो सिंगल स्टेज कंप्रेशन है, दैट इज इरिवर्सिबल प्रोसेस। और थर्ड वाले में इसमें 2 स्टेप लिया हुआ है, यानी यहां पर एक इंटरमीडिएट प्रेशर भी लिया हुआ है। देखिए हमने सबकी कैलकुलेशन करी है, सभी लोग देखिए ध्यान से कैसे आया। जब मैं बात करूंगा रिवर्सिबल आइसोथर्मल प्रोसेस की, आप जानते हैं work done W equal to minus N R T L N V two by V one. हमने इनिशियल वॉल्यूम 4 लीटर दिया हुआ है, फाइनल वॉल्यूम कैलकुलेट कर लिया है P one V one equal to P two V two से। आपने पी वन की वैल्यू 2 रखी, वी वन की वैल्यू कितनी 4, पी टू कितना 20, इससे हमने वी टू कैलकुलेट कर लिया, दिस इज 0.4 लीटर। अब यहां पर W आया minus N R T L N V two by V one, आप वैल्यू रखिए एक बार, वी टू की वैल्यू कितनी 0.4, वी वन की वैल्यू कितनी 4, और एन आर टी की वैल्यू मैंने रख दी पीबी से, PB equal to N R T से, राइट। तो यहां पे सोल्व करके मेरे पास वैल्यू आती है 18.42 बार लीटर। क्लियर हुआ सब बच्चों को? चलिए इसके बाद ये वन स्टेप प्रोसेस था, इसमें सीधा इन्होंने एक ही स्टेप में 20, 20 बार प्रेशर को कांस्टेंट रखा। तो हमने क्या किया, इस कंप्रेशन के अंदर इसका वर्क डन, इसका एरिया निकाल लिया, एरिया अंडर द कर्व। तो एरिया अंडर द कर्व कितना आ गया, 20 into four minus point four and this value is 72 bar litre.
फिर इसके बाद एक और इसमें पाथ लिया गया, एक इंटरमीडिएट प्रेशर लिया गया 10 बार तक, पहले 2 से 20 10 तक, फिर 10 के बाद 20 तक। क्लियर? अब यहाँ पर ये जो मैंने एरिया दिखाए हैं, इन एरिया के मैंने वर्क डन कैलकुलेट कर लिए हैं, इनका एरिया निकालो। ये देखो यहाँ पे 10 इंटू ये वाला एरिया यानी 4 माइनस पॉइंट एट, फिर 20 इंटू ये वाला डिस्टेंस कितना, पॉइंट एट माइनस पॉइंट फोर, इसको आप सोल्व कर लीजिए और ये वैल्यू आ रही है 40 बार लीटर। क्लियर हुआ सब बच्चों को? चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद देखो ध्यान दीजिए, ये प्रॉब्लम है, 1 mole of an ideal monoatomic gas is carried out through a reversible cyclic process as shown in the figure. Calculate work done. देखो बहुत आसान है, वर्क डन कैसे निकालेंगे, बहुत देखो इसमें एक्सपेंशन हो रहा है तो डेफिनेटली जो वर्क डन आएगा W equal to minus A आएगा, यही है ना, W equal to minus A, W equal to A, A कितना होगा, इस पूरे का area one, one by two base into height, यानी minus one by two base, base कितना है इसका, two V naught minus V naught, two V naught minus V naught, और हाइट कितनी है इसकी, three P naught minus P naught, three P naught minus P naught, और सिंप्लीफाई करके आ गया minus one by two into V naught into two P naught, और सिंप्लीफाई करके आ गया minus P naught V naught. तो हमारे पास यहां पर जो वर्क डन आ रहा है this is minus P naught V naught. इतना पॉइंट सब बच्चों को समझ में आ रहा है? क्लियर? चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं इसके अंदर। वर्क डन तो आ गया फर्स्ट पार्ट। इसके बाद बोल रहे हैं इसके अंदर the heat exchange by the gas in path C A and A B, यानी आपको जो कैलकुलेट करना है ना, this is A part, B part में जो आप कैलकुलेशन करने जा रहे हैं आपको कैलकुलेट करना है Q heat exchange the gas Q C A and Q A B, ये दो पाथ के अकॉर्डिंगली आपको क्यू कैलकुलेट करना है। देखो सी ए जो प्रोसेस है this is isobaric process, A B जो प्रोसेस है दिस इज आइसोकोरिक प्रोसेस, तो हम लोग यूज कर सकते हैं। यहां पे देखो ध्यान दीजिए, बहुत आसान है, देखिए ध्यान से, यहां पर कितने मोल दिए हुए, 1 मोल दिए हुए हैं हमें। कित-, आप टेम्परेचर भी निकाल सकते हैं हर एक पॉइंट के ऊपर। देखिए बहुत आसान है, कैसे करते हैं, Q C A equal to N C P M D T, N C P M D T, and this is सी टी सी से टी ए, ऐसा लिख सकता हूं, T C to T A. तो ये वैल्यू हो जाएगी, एन की वैल्यू कितनी है वन, सीपीएम कितना, मोनोएटॉमिक गैस है ये, कौन सी गैस है, मोनोएटॉमिक गैस। तो यहां से सीवीएम की वैल्यू होगी CVM equal to three R by two, तो सीपीएम कितना होगा फाइव आर बाई टू। तो ऑब्वियसली इसका सीपीएम भी लिख दीजिए आप यहां पर, देखिए सब बच्चे यहां पर इसका सीपीएम आएगा CPM equal to five R by two. इसमें कोई दिक्कत? चलिए मैं नेक्स्ट पेज भी कैलकुलेट करता हूं, Q C A and Q A B. देखिए Q C A equal to N C P M D T T C to T A, ऐसा लिख सकता हूं ना। एक बार चेक कर लीजिए मोल कितने हैं, वन मोल, तो एन की वैल्यू को वन रखिए, सीपीएम की वैल्यू को फाइव आर बाई टू रख दीजिए और यहाँ पर डी सी डी टी, और ये वैल्यू आएगी टी सी और ये वैल्यू आएगी टी ए। तो मेरे पास क्यू सी ए की वैल्यू आ चुकी है five R by two, five R by two, right. This is T A minus T C. मैं ये भी लिख सकता हूं five by two, five by two R T A, R T A एक मोल है ना, माइनस आर टी सी भी लिख सकते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं, this is Q C A, Q C A equal to five by two R T A, यानी ए पॉइंट के ऊपर आइए आप लोग, देखो ध्यान देंगे, ए पॉइंट जो दिया हुआ है इसके अंदर, ए पॉइंट के ऊपर पी नॉट वी नॉट, तो रखते हैं वैल्यूज को, ये वैल्यू है P naught V naught minus C point के ऊपर देखिए सब बच्चे ध्यान से, सी पॉइंट के ऊपर आएगा two V naught into P naught, right. तो ये वैल्यू आ गई two V naught into P naught, और सिंप्लीफाई करके आ गया minus five P naught V naught by two. एक बार चेक कर लीजिए क्यू सी ए की वैल्यू कितनी आ रही है। देखिए क्यू सी ए की वैल्यू आ रही है minus five by two P naught V naught. ये समझ में आता है सब बच्चों को? चलिए ऐसे ही मैं क्यू ए बी कैलकुलेट करने जा रहा हूं। ये जो ए बी प्रोसेस है आप देख रहे हैं, ए बी प्रोसेस इज, देखिए यहां पर this A B process is isochoric process, so we use use the formula Q equal to N C V M D T. Use करते हैं यहां पर Q A B equal to N C V M D T. अब वैल्यू रखें, ये आएगा टी ए से टी बी तक आएगा, टेम्परेचर कहां से कहां तक, टी ए से टी बी तक। मोल कितने हैं, वन, तो one into CBM की वैल्यू कितनी है भाई? CBM equal to three R by two D T, और ये वैल्यू आ रही है मेरे पास टी ए, टी ए से टी बी। तो सिंप्लीफाई करके आ गया मेरे पास Q A B equal to, Q A B equal to three by two R, three by two R T B minus T A, T B minus T A, and this value is three by two R T B minus R T A. Clear? इनकी वैल्यू रख देते हैं। देखिए यहां से टी बी की वैल्यू कितनी आएगी? Three P naught into V naught. This value is Q A B equal to three by two three P naught into V naught minus R T A. R T A already हमने वैल्यू को रख चुके हैं और वैल्यू कितनी थी? P naught V naught. This is P naught V naught, और सिंप्लीफाई करके कितना आ गया? This is two P naught, two P naught V naught by two into three, and this value is three, this value is three P naught V naught. ये वैल्यू रखिए सब बच्चे, this value is three P naught V naught. Clear? एक बार आंसर चेक कर लीजिए। Yes, this is three P naught V naught. यहां तक सब बच्चों को समझ में आता है? क्लियर? अब हमें बात करनी है Q B C, Q B C, Q B C की वैल्यू कितनी होगी? देखिए ध्यान से आप लोग इसके अंदर एक पेज और नया क्रिएट कर लेते हैं। Now we have to calculate Q B C. देखो यहां पे ध्यान देंगे आप लोग, अगर हम पूरा का पूरा साइक्लिक प्रोसेस ले लें, क्लियर, आप कैलकुलेट कर लीजिए क्यू टोटल, क्यू टोटल कितना होगा? Q A B plus Q B C plus Q C A, यही होगा ना। अब आप ये जो साइक्लिक प्रोसेस है ना ए बी सी ए, इस पूरे प्रोसेस के लिए we apply first law of thermodynamics F L O T for cyclic process, for cyclic process A B C A apply F L O T. F L O T मतलब first law of thermodynamics, that is delta U total equal to Q total plus W total. Delta U total is zero, this value is zero. तो यहां से मेरे पास Q टोटल की वैल्यू हो जाती है माइनस W टोटल, और W टोटल हमने ऑलरेडी कैलकुलेट किया हुआ है शुरू में ही। देखो कितनी वैल्यू आई थी वो, एक बार चेक करिए सब बच्चे। W टोटल हमारे पास आया था P naught V naught minus P naught V naught, तो ये वैल्यू रखते हैं तो वैल्यू आ गई minus P naught V naught and this value is P naught V naught. हमने कैलकुलेट कर लिया टोटल हीट कितना एक्सचेंज हुई है, that is P naught V naught. Clear? चलिए अब सारी वैल्यूज रख दीजिए आप। तो Q टोटल की वैल्यू रखता हूं मैं P naught V naught equal to Q A B. Q A B हमने कैलकुलेट किया हुआ है, देखो क्यू ए बी कितना आया था भाई, क्यू ए बी वैल्यू हमने कैलकुलेट कर रखी है कितनी, three P naught V naught, right. ये वैल्यू रख देता हूं मैं three P naught V naught, this is Q A B. Q B C हमने कैलकुलेट किया हुआ है, एक बार चेक करिए, Q B C, Q C A हमने कैलकुलेट किया हुआ है और क्यू सी ए हमारे पास वैल्यू कितनी है, minus five by two P naught V naught. Q B C we have to calculate and Q C A minus P naught V naught by two into five, ये वैल्यू हमारे पास क्यू बी सी की है। एक बार चेक कर लीजिए फिर भी क्यू सी ए की वैल्यू कितनी थी, minus five by two P naught V naught. अब ये सारी वैल्यू रख दीजिए और सिंप्लीफाई करते हैं, देखो क्या वैल्यू आती है अपने पास। चलिए वैल्यू रखते हैं भाई, ये वैल्यू आ गई हमारे पास Q B C equal to P naught V naught minus three P naught V naught, three P naught V naught minus minus plus five by two, five by two P naught V naught. एक बार सिंप्लीफाई कराइए, this is minus minus one by two, ये वाली वैल्यू आ जाएगी मेरे पास minus P naught V naught by two. एक बार चेक कर लीजिए वैल्यू आ रही कि नहीं आ रही। तो मेरे पास ये वैल्यू आ गई, देखिए P naught V naught by two, तो यहां से हमारे पास Q की वैल्यू आ चुकी है, दिस इज क्यू बी सी। इतनी बातें सब बच्चों को समझ में आ रही है? चलिए आगे बढ़ते हैं। This value is minus P naught V naught by two. अब अभी हम लोग बात करते हैं इसके अंदर, अभी हम लोग बात करते हैं इसके अंदर टी मैक्सिमम। टी मैक्सिमम कितना होगा हमारे पास? अब टी मैक्सिमम कहीं बी और सी के बीच आएगा, राइट। देखो ये जो प्रॉब्लम है एडवांस के पॉइंट ऑफ व्यू से एक बहुत अच्छा प्रॉब्लम है, खासकर इसमें मैक्सिमम टेम्परेचर का पूछना, वो कैसे आएगा। अब हम जानते हैं मैक्सिमम टेम्परेचर ना तो बी पे होगा ना ही सी पे होगा, कहीं बी और सी के बीच में होगा। तो बी और सी के बीच में अगर है तो मैं बी सी ये जो पॉइंट हैं इनसे जाने वाली लाइन का इक्वेशन निकाल लेता हूं और उसके बाद हम सोल्व करेंगे कि टी मैक्सिमम कहां होगा, राइट। चलिए अब हम जा रहे हैं टी मैक्सिमम को कैलकुलेट करने। एक पेज और ऐड कर देते हैं।
देखो जो प्रोसेस था आप बता सकते हैं P minus three P naught, भाई फॉर्मूला यूज करोगे ना, बी से बी सी लाइन का इक्वेशन क्या होगा, y minus y one equal to y two minus y one divided by x two minus x one into x minus x one. तो यहां से p minus three P naught और ये वैल्यू आएगी P naught minus three P naught divided by, देखो एक बार फाइनल वॉल्यूम चेक कर लीजिए कितना है, फाइनल वॉल्यूम कितना है, टू वी नॉट, राइट। तो वैल्यू आएगी आपके पास two V naught minus V naught, this is V minus V naught, clear. अब यहां पर क्या करना है, बहुत आसान है। सबसे पहले हम लोग P को एलिमिनेट कर देंगे। आप जानते हैं P V equal to N R T, P V equal to N R T. एक बार चेक करो मोल कितने हैं इसके अंदर, मोल चेक करिए कितने हैं, वन मोल, तो एन की वैल्यू वन है, तो एन की वैल्यू वन रख देते हैं यहां पे देखिए। तो यहां से मेरे पास P की वैल्यू आ गई आर टी बाई वी, ये value R T by V यहां रख देते हैं, R T by V minus three P naught equal to, this is minus two P naught, minus two P naught divided by V naught, V minus V naught, clear. ये वैल्यूज मेरे पास आ गई। अब पूरी इक्वेशन को वी से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये आ जाएगा आपके पास R T minus three P naught into V equal to minus two P naught divided by V naught V square minus V naught into V. अब हम क्या करेंगे, for maximum value of T इसको डिफरेंस डिफरेंशिएट कर देंगे विद रिस्पेक्ट टू वी। तो देखिए R D T upon D V equal to R D T upon D V equal to ये आएगा आपके पास माइनस थ्री पी नॉट, भाई वी का डिफरेंशिएशन कितना हो गया वन, और ये वैल्यू आएगी minus two P naught upon V naught two V minus V naught, ये वैल्यू आ गई, क्लियर। फॉर मैक्सिमा और minima put D T upon D V upon zero. For maxima, for maxima oblique minima D T upon D V equal to zero, तो जीरो वैल्यू रखेंगे तो ये वैल्यू आ गई minus three P naught equal to minus two P naught divided by V naught two V minus V naught. एक बार सिंप्लीफाई कर लेते हैं इसको, तो ये आ गया आपके पास, देखो माइनस, ये माइनस से माइनस साइन गया, पी नॉट से पी नॉट, तो आ गया value three by two V naught equal to, एक बार चेक कर लीजिए, yes this is three by two V naught equal to two V minus V naught. इसको उधर ले आइए तो यहां से v की वैल्यू आएगी five by two V naught, five by two, देखिए five by two V naught और टू से और डिवाइड करो इंटू टू, तो five by five V naught by four आ गया। कितनी वैल्यू आ गई, five V naught by four. एक बार और इसको आप डिफ्रेंशिएट करेंगे, D two upon D V square निकालेंगे, the value will be negative. D two upon D two T upon D V square calculate करिए, this value is negative, it indicate the function is maxima when v equal to five V naught by four. Clear हो सब बच्चों को? अब ये जो v की वैल्यू आई है, इस v की वैल्यू को टेम्परेचर की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए हम कहां रख देंगे, इक्वेशन नंबर वन लिख देता हूं इसको, इक्वेशन नंबर वन में रख दीजिएगा और फिर देखिए कितनी वैल्यू आ रही है। चलिए एक पेज और क्रिएट करते हैं। यहां पर आर टी अपॉन वी मैं लिख देता हूं इसको, R T upon V minus three P naught equal to minus, ये वैल्यू कितनी आ रही थी, two P naught upon V naught. एक बार चेक कर लीजिए, minus two P naught upon V naught और फिर वी माइनस वी नॉट, और फिर ये वैल्यू आ रही थी v माइनस वी नॉट, और यहां से हमने v जो कैलकुलेट किया है, v की वैल्यू कितनी थी मैक्सिमा के लिए, five V naught by four. This value is five V naught by four. इस वैल्यू को यहां पे रख दीजिए आप v की वैल्यू को, क्लियर। तो ये आएगा आर टी अपॉन वी की वैल्यू कितनी, तो ध्यान दीजिए सब बच्चे, v is R T upon V, v is five V naught, five V naught by four, four ऊपर आ गया, minus three P naught equal to minus two P naught divided by V naught, this is five V naught by four minus V naught, this is V naught by four. Clear हुआ? This value is V naught by four. तो वैल्यू आ गई minus two P naught into V naught by four, और थ्री पी नॉट उधर ले जाएंगे तो प्लस का हो जाएगा, प्लस थ्री पी नॉट, और ये वैल्यू आ गई आपके पास R T into four divided by five V naught. Clear? एक बार सिंप्लीफाई कराइए इसको। ये हो गया आपके पास ट्वेल्व, राइट, ट्वेल्व माइनस टू टेन, तो ये वैल्यू आ गई आपके पास इक्वल टू टेन। तो चेक करिए एक बार यहां पर, P, P naught into एक बार चेक करिए सब बच्चे इसको। आर टी अपॉन ये वाली वैल्यू आ रही है two, two P naught upon V naught, two P naught upon V naught. अच्छा वी नोट वी नोट यहाँ पे कैंसिल होंगे, देखो ध्यान देना सब बच्चे, V naught V naught cancel होंगे, ये V naught V naught cancel, this is, ये वैल्यू कितनी आ गई twelve, twelve minus two ten, this is ten P naught by four. ये वैल्यू आ गई मेरे पास ten P naught by four. अब सिंप्लीफाई करते हैं इसको, T equal to ten P naught by four into five V naught divided by four R, यही वैल्यू आ रही है। तो ये वैल्यू मेरे पास आ जाती है कितनी, फाइव, ये two, twenty five P naught V naught by eight R. T maximum कितना आ गया, twenty five P naught V naught by eight R. एक बार चेक करिए आंसर कितना आ रहा है। देखिए आंसर आ रहे हैं इसके हमारे पास, yes twenty five by eight P naught V naught by R, this is the maximum temperature. अब बताएँ यहां तक सब बच्चों को समझ में आया है, कोई डाउट किसी को यहां पर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये प्रॉब्लम है हमारे पास, ध्यान दीजिए सब बच्चे। Two rigid adiabatic vessel A and B in which initially contain two gases are connected by a pipe of pipeline with valve of negligible volume, यानी जो कनेक्टिंग पाइप है उसके वॉल्यूम को नेग्लेक्ट कर रखा है। The vessel A contain two mole of helium gas, उसका सीपीएम दिया हुआ है 500 केल्विन के ऊपर। Vessel B contain 4 mole of O2 gas, उसका हमें सीवीएम दिया हुआ है, right. At 400 kelvin the volume of gas A and B दिए हुए हैं। If the valve is open and 5.8 heat is supplied, यानी उसको 5.8 किलो कैलोरी हीट सप्लाई कर दी और उसके बाद वो वाल्व उन्होंने बंद कर दिया, यानी जितनी हीट सप्लाई करी है ना, अब उस हीट को लॉस नहीं होगा, वो वो हीट फिर सराउंडिंग में वापस नहीं जाएगी। तो हम लोग ऐसा करते हैं, इस पूरे सिस्टम के लिए we apply first law of thermodynamics, apply F L O T, delta U equal to delta U total equal to Q total plus W total. अब आप सब बच्चे जानते हैं दिस इज रिजिड वेजल, इसका मतलब वर्क डन जीरो है और क्यू टोटल हमें कितना दिया हुआ है 5.8, तो मेरे पास ये वैल्यू आ गई 5.8 plus zero equal to 5.8 kilo calories. Clear? इसको मैं कन्वर्ट कर लेता हूं किसमें, थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर लेता हूं, ये किसमें आ गई, कैलोरीज में। क्लियर?
अब डेल्टा यू टोटल में कौन सी ये आएगी आपके पास? डेल्टा यू कौन कौन सी गैसेज हैं? पहली है हीलियम, डेल्टा यू, दूसरी गैस कौन सी है? O2, और इसकी वैल्यू होगी 5800 कैलोरीज। और डेल्टा यू क्या आएगा? N C V M D T, यानी N of helium, CVM of helium, CVM of helium dt limit, इसकी लिमिट कहां से कहां तक जाएगी? इनिशियल टेम्परेचर देख लीजिए कितना है। इनिशियल टेम्परेचर है 300 kelvin, initial temperature is 300 kelvin and final temperature is T. Suppose final temperature इसका टी है, वो हम कैलकुलेट करेंगे, right. Plus N of O two, CVM of O two D T. अब यहां पर टेम्परेचर कितना था इसका? यस, 400 केल्विन। अब ये 400 केल्विन से कोई फाइनल टेम्परेचर टी आएगा, वहां तक जाएगा, एंड दिस वैल्यू इज 5800। और याद रखना ये हम कैलोरीज में ले रहे हैं। अब मैं इनके सीवीएम सबकी वैल्यू रख देता हूं, देखो एन ऑफ हीलियम, एक बार चेक करो हीलियम के कितने मोल थे? 2 mole of helium, right, 2 mole of helium. तो यहां पर रखिएगा 2 मोल ऑफ हीलियम, और सीवीएम कितना है इसका? 3/2 आर. इसका सीवीएम है 3 R by two D T. Limit कहां से कहां तक? 300 से final temperature T plus O two के कितने मोल हैं? 4 मोल हैं। एक बार चेक कर लीजिए O2 के मोल कितने हैं? 4 मोल ऑफ O2 और टेम्परेचर कितना है? 400 केल्विन। तो यहां पर आएगा 400 केल्विन से यहां पे कोई फाइनल टेम्परेचर आएगा टी, और O2 का सीवीएम कितना है? 5 आर बाई टू, ये हमें दिया हुआ भी है, एक बार चेक कर लीजिए। Yes, this is 5 R by two, ये वैल्यू है 5 आर बाई टू, और यहां पे लिख देंगे D T and this value is 5800 calories. एक बार इक्वेशन भी चेक कर लीजिए दोबारा से। यस, दिस इज 5800 केल्विन। अब देखिए आप इसमें, अब ये आ जाएगा आपके पास थ्री आर सिंप्लीफाई करने के बाद T minus three hundred, T minus three hundred, clear, plus ये आ जाएगा आपके पास ten R T minus four hundred equal to five eight zero zero. क्योंकि ये कैलोरीज में है तो आर की वैल्यू 2 रख देते हैं, तो ये आ जाएगा आपके पास सिक्स टी माइनस थ्री हंड्रेड, ये कैलोरीज में आ जाएगा, plus twenty T minus four hundred equal to fifty eight hundred, clear. तो यहां से फाइनल टेम्परेचर आएगा six T minus eighteen hundred plus twenty T माइनस कितना, 8000। Yes, this is 8000 equal to 5800। Simplify कर लेते हैं, 26T, this is 26T equal to, और ये वैल्यू आ गई मेरे पास कितनी, 5800 प्लस 8000 प्लस 1800। यहां तक का पॉइंट क्लियर हुआ। और फाइनली मेरे पास टी की वैल्यू आ रही है 5800 plus 8000 plus 1800 divided by 26। This is the final temperature. इतना पॉइंट सब बच्चों क्लियर हुआ। तो हमारे पास यहाँ पे फाइनल टेम्परेचर आ चुका है। एक बार इसको ऐड कर लीजिए, कितना आएगा, T इक्वल टू, देखो ध्यान दीजिए, 0 0 दो जीरो तो आ रही हैं, 8 plus 8 16, 8 plus 8 16, 1 2 10 15, this is 15। तो मेरे पास आ गया 15,600 divided by 26। This is final temperature. अब हम लोग कैलकुलेट करेंगे फाइनल प्रेशर कितना होगा। Use this formula, PV equal to nRT, PV equal to nRT और P equal to total mole कितना हो गए, देखो 2 प्लस 4 6। और देखो ध्यान दीजिए यहां पर प्रेशर किसमें है, एटीएम में, तो आर की वैल्यू कितनी, 0.0821। टेम्परेचर कितना, this temperature is 15,600 divided by 26। Volume देख लीजिए कितना है कंटेनर के, दोनों के वॉल्यूम को ऐड कर दीजिएगा एंड वॉल्यूम इज, आप देख लीजिएगा 5 litre and 7 litre, this is 12 litre. तो वॉल्यूम कितने आ गए, वॉल्यूम है हमारे पास 12 लीटर। इसको आप सब बच्चे सोल्व करेंगे तो यहां से जो प्रेशर है दिस इज 24 एटीएम। कितना प्रेशर आया, 24 एटीएम। एक बार मैं इस प्रॉब्लम को फिर से आप सब बच्चों को बता रहा हूं कैसे ये प्रॉब्लम सोल्व होगा। बहुत ही आसान है। पूरे सिस्टम के लिए we apply first law of thermodynamics, that is delta U total equal to Q total plus W total. अब इस सिस्टम के अंदर क्या होगा, W total is zero. W total zero क्यों होगा, because this is rigid container.
और कितना हीट सप्लाई किया गया है, ये जो हीट सप्लाई की गई है दिस इज, आप देख सकते हैं 5.8 किलो कैलोरी हीट सप्लाई करी गई है। इसको हमने कैलोरीज में कन्वर्ट कर लिया, 5.8 इंटू 1000, दिस इज 5800। अब यहां से delta U helium plus delta U O two equal to 5800, N helium CVM D T, limit T one से टी टू, वैसे ही N O two C V M O two D T 400 से टेम्परेचर टी तक आएगा। तो इन सब की वैल्यू आप रख सकते हैं। ये बातें आप सारे बच्चों को समझ में आ रही है। तो देखिए यहां पर आगे हमने सोल्व किया इसको, सीवीएम कितना होगा इसका, क्योंकि कांस्टेंट वॉल्यूम के ऊपर हीट सप्लाई हो रही है, वॉल्यूम इज कांस्टेंट, तो थ्री आर बाई टू, और ये कितना होगा फाइव आर बाई टू। इसको सिंप्लीफाई करने के बाद टेम्परेचर हमारे पास फाइनली आ गया है 15600 डिवाइडेड बाई 26। उसके बाद हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे P V equal to N R T, और उसके बाद मोल टोटल कितना हो गए two plus four six mole, R point zero eight two one, temperature 15600 divided by 26, this is the final temperature, volume कितना 12। यहां से आप सोल्व कर लेंगे, this is 24, 24 ATM, this is around 24 ATM। इतना पॉइंट क्लियर हुआ। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये वाला प्रॉब्लम देखिए सब बच्चे, 1 mole of liquid 1 bar 100 ml के ऊपर है, इज टेकन एडियाबैटिक। इसका एक काम करते हैं, एक बार पीवी ग्राफ बना लो तो ज्यादा आसान हो जाता है प्रॉब्लम सोल्व करना। देखिए ध्यान से, इधर हमने पी लिया हुआ है, इधर हमने वी लिया हुआ है, राइट। 1 मोल लिया हुआ है लिक्विड का, 1 बार 100 एमएल, तो 1 बार 100 एमएल ऐसे समझिए आप लोग, ये पॉइंट है। यहां पर आपके पास जो प्रेशर है, this pressure is 1 bar, volume is 100 ml। यहां तक सब बच्चों को समझ में आता है। उसके बाद 1 मोल ऑफ लिक्विड जो कि 1 बार 100 एमएल के ऊपर था, is taken in adiabatic container. Adiabatic container मतलब no heat exchange between system and surrounding, and the pressure is increase steeply to 100 bar, यानी इन्होंने प्रेशर एकदम तेजी के साथ इंक्रीज कर दिया, और ये जो प्रेशर था, ये प्रेशर कितना ले लिया, 100 बार। क्लियर हुआ? This pressure is 100 bar. Then at a constant pressure of 100 bar volume decrease by 1 ml। अब इस ए से आप बी पे आ गए थे, फिर बी से वापस आप सी पॉइंट तक आ गए और यहाँ पर जो वॉल्यूम है आपने वन एम एल डिक्रीज कर दिया, यानी इस पॉइंट के ऊपर जो वॉल्यूम है दिस इज 99 एम एल। इतना पॉइंट क्लियर हुआ? This is 99 M L. Then at constant pressure of 100 bar, ये हमने कंप्लीट कर दिया। Find delta U and delta H. Okay, apply F L O T. अब हम इसके लिए क्या अप्लाई कर रहे हैं? F L O T, first law of thermodynamics. Delta U equal to Q plus W, this is zero plus W. तो मेरे पास जो W, डेल्टा U की वैल्यू आ रही है वो किसके इक्वल आ गई? W के। और W क्या होगा? चूंकि यहां पर आप देख सकते हैं कंप्रेशन हो रहा है ना यहां पर, इसका मतलब वर्क डन तो पॉजिटिव होगा, और वर्क डन कितना होगा? इसका एरिया अंडर द कर्व, ये पूरा एरिया अंडर द कर्व आएगा। तो W इक्वल टू आप बता सकते हैं एरिया अंडर द कर्व कितना है, 100 bar into one into ten days power minus three, तो ये वैल्यू आ गई zero point one, zero point one ATM litre. Clear हुआ? This is delta, this is W. ये बात समझ में आ रही है? कोई डाउट है यहां पर? तो मेरे पास वैल्यू हो जाएगी delta U equal to W and the value is zero point one ATM litre. यहां तक सब बच्चों को समझ में आया होगा, क्लियर? इसके बाद हम लोग बात करते हैं डेल्टा एच। अब देखो ध्यान दीजिए, आप जानते हैं delta H equal to delta U plus P two V two minus P one V one. Direct आप इससे एंथैल्पी निकाल सकते हैं। इस पॉइंट के ऊपर मैं बोल दूंगा यहां पर क्या होगा, पी वन वी वन, और इस पॉइंट के ऊपर पी टू वी टू। आप वैल्यू लिखिए, delta H equal to this value is point one plus, याद रखना एटीएम लीटर है वो, ये वैल्यू कितनी आएगी, P one V one, one into hundred, P two V one, hundred into ninety nine, एक मिनट रुको, this is hundred into ninety nine minus hundred into one, मतलब वन इंटू हंड्रेड। इतनी बात समझ में आती है? तो यहां से ये जो वैल्यू आ रही है ये एटीएम, ये एमएल में वॉल्यूम था, तो इसको टेन डेज पावर माइनस थ्री से और मल्टीप्लाई कर दो, लीटर में हो जाएगा ना ये। This value is point one plus hundred common ले लीजिए, यानी पॉइंट वन आ जाएगा यहां पर, और ये बचेगा नाइन्टी नाइन माइनस, देखो ध्यान दीजिए हंड्रेड कॉमन आएगा तो वैल्यू कितनी आ रही है, नाइन्टी नाइन माइनस वन। इतनी बात समझ में आ रही है बच्चों को?
तो यहाँ पर मेरे पास P1 V1 minus P2 V2 किया हमने। फाइनल वॉल्यूम कितना है मेरे पास? 99 ml है, क्योंकि 1 ml ही डिक्रीज हुआ था, राइट। तो 100 इंटू नाइन्टी नाइन तो ये हो गया, क्योंकि वॉल्यूम यहाँ पे 99 ml है, और ये मेरे पास कितना हो गया? 100 इंटू वन, हंड्रेड मैंने कॉमन ले लिया, तो यहाँ पर मेरे पास आ गया पॉइंट वन नाइन, ये वाली वैल्यू आ गई point one plus ninety eight, ninety eight into point one, nine point eight, nine point eight plus point one, this is nine point nine ATM litre. यहां तक सब बच्चे नोट करिए, ये प्रॉब्लम आपको समझ में आया कि नहीं? देखिए आसान है, आपने बिल्कुल सिंपली, सिंप्लीफाई वे में सोल्व कर सकते हैं इसको। Delta U equal to Q plus W, because this is adiabatic container, मतलब there is no heat exchange between system and surrounding, it means Q equal to zero. ये मैं Q की वैल्यू यहाँ पे जीरो लिख दूंगा और प्लस W, यानी delta U equal to W। और W कैसे आएगा? W आपके पास आएगा area under this, area under the curve. Area कितना होगा इसका? Because this is compression and in this case work done will be positive, and this is hundred into one into ten power minus three. Volume decrease हुआ वन एम एल, उसको हमने लीटर में कन्वर्ट कर लिया, तो वैल्यू आ गई कितनी? Point one ATM litre, right. This is point one ATM litre. और delta U equal to W, delta U आई गया। अब हम डेल्टा एच कैलकुलेट कर सकते हैं। Delta H equal to delta U plus P two V two minus P one V one. तो वैल्यू रखिए आप, delta H equal to delta U कितना है पॉइंट वन, पी टू कितना है हंड्रेड, वी टू कितना है नाइन्टी नाइन, पी वन कितना है वन, वी टू कितना है हंड्रेड। ये एम एल में है, इसको हमने लीटर में कन्वर्ट करने के लिए टेन पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया। और फाइनली आप सिंप्लीफाई करिए, यहां से डेल्टा एच की वैल्यू आ गई nine point nine ATM litre. Clear? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए आप लोग, एक प्रॉब्लम है, calculate the work done in following cycle for one mole of an ideal gas in kilo calories, where in this process BC, ये बीसी प्रोसेस दिया हुआ है, पीटी इक्वल टू कांस्टेंट। तो मुझे वर्क डन निकालना है इसके अंदर, नेट वर्क डन। तो देखिए आप लोग, सबसे पहली बात जरा प्रोसेस इसको देखिए आप, ए बी प्रोसेस को देखिए। ए बी प्रोसेस के अंदर line passing through origin, so this A B process, ये कैसा प्रोसेस होगा? This is isochoric process, this is isochoric process. ये हमारे पास आइसोकोरिक प्रोसेस है। अगर ए के ऊपर मैंने प्रेशर कितना लिया हुआ है, देखो ध्यान दीजिए सब बच्चे, सपोज ए के ऊपर प्रेशर P है तो यहां पर कितना प्रेशर होगा ये हम कैलकुलेट कर सकते हैं। देखो ध्यान दीजिए इसमें, तो ए बी प्रोसेस कौन सा है? Isochoric process. If it is isochoric process, यहां पर आपको टेम्परेचर दिया हुआ है 100 केल्विन, यहां पे टेम्परेचर कितना है 300 केल्विन। तो अगर मेरे पास यहां पे प्रेशर आ जाए, सपोज यहां पे प्रेशर कितना है P, तो यहां पे कितना प्रेशर होगा वो हम कैलकुलेट कर सकते हैं। बहुत आसान तरीका है, आइसोकोरिक प्रोसेस है। तो P1 upon P2 equal to T1 upon T2। आप देख सकते हैं T1 कितना है 100, 100 और ये कितना है 300, और ये वैल्यू कितनी है P1 के ऊपर मैंने प्रेशर P लिया हुआ है और यहाँ पे प्रेशर P2 लिया हुआ है, and this value is P2 equal to 3P। तो बेसिकली B के ऊपर जो प्रेशर होगा वो कितना होगा 3P, यानी यहाँ पे अगर प्रेशर P है तो यहाँ पर मेरे पास कितना प्रेशर आ गया 3P। इतनी बात सब बच्चों को समझ में आती है। चलिए अब आपको B और C पॉइंट के ऊपर प्रेशर पता है, अब आप C पॉइंट के ऊपर टेम्परेचर निकाल सकते हैं। फोर, फोर BC प्रोसेस, देखिए BC प्रोसेस के अंदर हमें दिया हुआ है PT equal to constant, यानी PB TB equal to PC into TC। ये हमें एक प्रोसेस दिया हुआ है पॉलीट्रोपिक प्रोसेस। PB कितना 3P, TB, TB कितना 300 केल्विन, 300 केल्विन, PC, PC कितना P इंटू TC। तो यहां से मेरे पास TC की जो वैल्यू आ गई, देखिए कितनी आ गई, P से P cancel, this is 900 kelvin. Clear हुआ? TC is 900 kelvin. इतना पॉइंट क्लियर हुआ। अब हमें बताना है टोटल वर्क डन, कितना टोटल वर्क डन होगा। तो W total equal to W A B plus W B C plus W C A, W C A, ये वर्क डन होगा। यहां से आप देख सकते हैं जब मैं W टोटल कैलकुलेट करने जा रहा हूं, W A B, A B process is isochoric, so in this process work done that is W A B will be 0, so this is 0 plus. अब मेरे पास BC प्रोसेस आया, BC process is polytropic process, यहां पे वर्क डन कितना होता है आप जानते हैं, NR TC minus TB divided by X minus 1। This is the work done in polytropic process plus WCA, CA is isobaric process and this work done is minus N R T two minus T one, this is T A minus T C, T A minus T C, ये वर्क डन होगा हमारे पास। अब वैल्यू लिख लेते हैं, देखो ध्यान दीजिए आप लोग, हाँ कितने मोल दिए मैंने उन्होंने, वन मोल दिया हुआ है, एन की वैल्यू वन और आर की वैल्यू कैलोरीज में हमें लेनी है। तो चलिए W total equal to N R, यानी एन की वैल्यू वन और आर की वैल्यू कितनी टू, ये कॉमन आ गया। टी सी एक बार चेक करिए, टी सी कितना है, टी सी पे भी कैलकुलेट किया nine hundred, nine hundred minus T B, T B कितना three hundred, three hundred divided by X minus one. अभी मैं एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करता हूं आप लोगों के लिए, plus T A, T A value कितनी है, अच्छा माइनस आएगा यहां पर, minus T A, T A value कितनी है हंड्रेड, तो इसको लिख देंगे minus hundred plus T C value कितनी है nine hundred, this is nine hundred. Clear. तो फाइनली मेरे पास वैल्यू आ गई ये, इसको सिंप्लीफाई कर देंगे, रुको जरा मैं दोबारा से लिख देता हूं प्रॉपर वे में। देखिए ध्यान से आप लोग एक बार इस वैल्यू को लिख लीजिए, ये W टोटल मैं नेक्स्ट पेज पे लिख देता हूं उसको, ये आ रहा है x minus x minus one. देखिएगा नेक्स्ट पेज पे लिखते हैं W total, W total equal to zero plus, right, और ये आया था मेरे पास एन की वैल्यू कितनी वन और आर की वैल्यू टू, तो ये आ गया one into two divided by x minus one. और यहाँ पे जो टेम्परेचर आए थे वो कितने थे, टीसी, टीसी मतलब three nine hundred, nine hundred minus T B three hundred, nine hundred minus three hundred, तो ये वैल्यू आ रही है nine hundred minus three hundred plus ये वाली वैल्यू आ रही है कितनी, माइनस एन आर, एन की वैल्यू वन, आर की वैल्यू टू, तो माइनस टू आ जाएगा, तो ये वैल्यू आएगी minus two, minus two into, और ये वाली वैल्यू आ रही है टी ए, टी ए की वैल्यू कितनी, टी ए की वैल्यू है hundred minus nine hundred, hundred minus nine hundred, ये वैल्यू आ रही है। सिंप्लीफाई करते हैं, एक बार एक्स की वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं, राइट, ये सिंप्लीफाई कर लो। W टोटल इक्वल टू ये वैल्यू कितनी आ गई, two divided by x minus one into six hundred, right, minus ये कितना आ गया सिक्सटीन हंड्रेड, माइनस प्लस ये वैल्यू आ गई प्लस सिक्सटीन हंड्रेड, ये कैलोरीज में सारी वैल्यू आ रही है, क्लियर। अब देखिए यहां पर एक्स की वैल्यू कितनी आपको दिया हुआ है, P T equal to constant, right, P T equal to constant. अब यहां पर P V equal to N R T, T को एलिमिनेट कर दीजिए पी वी अपॉन एन आर से। This is P into P V upon N R equal to constant. इसका मतलब ये हुआ पी स्क्वायर वी, यानी P square V equal to constant, यानी P V to the power one by two equal to constant, यानी एक्स की वैल्यू कितनी है वन बाई टू। आप जानते हैं ना P V X equal to constant. इस पॉलीट्रोपिक प्रोसेस के लिए एक्स की वैल्यू कितनी आ गई वन बाई टू। ये वैल्यू यहां पर रखते हैं तो ये आएगा W total equal to twelve hundred divided by one by two minus one plus sixteen hundred. ये वैल्यू कितनी आ गई minus one by two, minus one by two minus twenty four hundred हो जाएगा ये, minus twenty four hundred plus sixteen hundred, और ये वैल्यू आ गई है माइनस एट हंड्रेड कैलोरीज। चेक करिए आंसर एक बार, ये आता है कि नहीं आता है? Yes, this is minus eight hundred calories. तो ये प्रॉब्लम सब बच्चों को समझ में आया है। तो देखिए एक आसान प्रॉब्लम था, आप सब बच्चों ने कैसे सोल्व किया इसको। सबसे पहले हमने देखा this A B process is isochoric process and in this process we use this formula P1 upon P2 equal to T1 upon T2. Suppose pressure at point A is P, now we have to calculate pressure at point B, that is P2, यानी T1 100 upon 300, P upon P2. तो फाइनली मेरे पास ये ये प्रेशर आ गया किसके ऊपर, पॉइंट बी के ऊपर प्रेशर आ गया, स्टेट बी के ऊपर प्रेशर आ गया, राइट। फिर हमने यहाँ पे टेम्परेचर कैलकुलेट किया for BC process, PB TB equal to PC TC. PB कितना three P, TB we have to calculate, नहीं टीबी हमें दिया हुआ है थ्री हंड्रेड, पीसी कितना P, TC we have to calculate and finally this TC value is nine hundred kelvin. अब हमें वर्क डन कैलकुलेट करना है। Now we have to calculate total work done, net work done means total work done. Total work done आएगा W A B plus W B C plus W C A, right. W A B, because A B is isochoric process, so in this case W A B is 0. Now W B C, it is polytropic process, and in case of polytropic process work done is N R T two minus T one divided by X minus one, वो वैल्यू रख दी हमने। और this uh, C A, C A process is isobaric process. In isobaric process W equal to minus N R T two minus T one, ये हम सारी वैल्यूज रख देंगे।
आगे आप एक बार इस सब वैल्यू रख दीजिएगा। अब हम कैलकुलेट करेंगे x की वैल्यू कितनी होगी। हमें गिवन है P T equal to constant, T को एलिमिनेट कर दीजिए, P V equal to N R T से। फाइनली हमारे पास आता है P square into V equal to constant, और अगर मैं इसको कंपेयर करता हूं P into V to the power one by two equal to constant, यानी P into V to the power x equal to constant, तो in this case x equal to one by two, right. ये सारी वैल्यूज रख दीजिए। अब सभी बच्चों को समझ में आ गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये प्रॉब्लम है हमारे पास, देखो ध्यान दीजिए। For one mole of ideal monatomic gas P upon V square equal to constant and initial temperature is 100 Kelvin. If gas is expanded from 1 liter to 2 liter, then find heat capacity, total heat absorb, work done, change in internal energy, right? तो हमें दिया हुआ है n equal to 1, कितना है भाई मोल 1। इसके बाद मोनोएटॉमिक गैस है, राइट? मोनोएटॉमिक गैस है तो CVM की वैल्यू कितनी हो गई 3R by two. This is 3R by 2 is CVM, molar heat capacity under constant volume for monatomic gas. और हमें प्रोसेस दिया हुआ है P upon V square equal to constant, यानी P V to the power minus two equal to constant, यानी P into V to the power x equal to constant, यानी x की वैल्यू कितनी आ गई माइनस टू। इतनी बात समझ में आ रही है? और इसका इनिशियल टेम्परेचर T1 ये हमें दिया हुआ है कितना 100 केल्विन। क्लियर? इसके बाद है if gas is expanded from 1 litre to 2 litre, initial volume V1 1 litre, V2 2 litre, ये हमें फाइनल वॉल्यूम दिया हुआ है। हीट कैपेसिटी कैसे कैलकुलेट करेंगे, बहुत आसान है। हीट कैपेसिटी देखिए आप लोग, heat capacity that is CM। देखो CM कैसे आएगा, CM कैलकुलेट करने का तरीका है बहुत आसान है। आपको पता है CM equal to CVM plus R upon one minus X plus R upon CM equal to CVM plus R upon one minus X. CVM कितना है हमारे पास, CVM की वैल्यू है three R by two, three R by two plus R upon one minus minus plus यानी आर बाई थ्री। तो ये आ जाएगा आपके पास, यहां पर एलसीएम ले लीजिएगा कितना सिक्स, तो थ्री नाइन आर, और ये कितना आ गया टू आर, राइट। तो मेरे पास सी एम की जो वैल्यू आ रही है दिस इज 11 आर बाई 6, ये वैल्यू आ रही है। क्लियर हो सब बच्चों को? अब एक बार आप देख लीजिए, यहां पर हमारे पास इसकी जो वैल्यू आ रही है 11 बाई 3, 11 बाई 3, आर की वैल्यू 2 रख दीजिए, कैलोरीज में आ जाएगा आंसर। तो ये आएगा फर्स्ट पार्ट का आंसर 11 by 6 into 2, this is 11 by 3 calories, right, per mole per kelvin, calories per mole per kelvin. ये मेरे पास वैल्यू आ गई सीएम की, हीट कैपेसिटी। इतनी बात सब बच्चों को समझ में आती है, राइट। इसके बाद बोले टोटल हीट एब्जॉर्ब, तो हमें एक बार टेम्परेचर तो निकालना ही पड़ेगा, फाइनल टेम्परेचर क्या होगा। चलिए नेक्स्ट पेज पे करते हैं। अब हमारे पास ये था P into V to the power minus two equal to constant था, तो एक काम कर लेते हैं, P को एलिमिनेट कर देते हैं। आप जानते हैं P V equal to N R T, तो P की वैल्यू रखिए आप R T by V, P की वैल्यू कितनी, N R T by V into V to the power minus two equal to constant, यानी T V to the power minus three constant, यानी टी वन वी वन उससे निकल जाएगा, T one V one minus three equal to T two V two minus three. Initial temperature कितना दिया हुआ है 100 केल्विन, इनिशियल वॉल्यूम कितना दिया हुआ है 1 लीटर, 1 की power minus three. T two we have to calculate, ये वॉल्यूम कितना दिया हुआ two, two to the power minus three. तो यहां से टी टू की वैल्यू आ गई 800 केल्विन। तो यानी फाइनल टेम्परेचर मेरे पास आ चुका है 800 केल्विन। कैलकुलेट क्या करना है अपने को, टोटल हीट एब्जॉर्ब, तो Q equal to N C M D T, simple. तो यहां से आप Q कैलकुलेट कर सकते हैं, heat absorb N C M D T, right. देखो N की वैल्यू चेक कर लीजिए कितना दिया हुआ है एक बार, N दिए में कितने 1 मोल, और सी एम की वैल्यू हमने कैलकुलेट की थी 11 बाई थ्री, तो वैल्यू रखते हैं 1 इंटू इलेवन बाई थ्री और डी टी लिमिट 100 से 800, यही आएगी। अब वैल्यू रखिए आप, ये आएगा 11 by three into eight hundred minus hundred, तो ये वैल्यू आ गई 11 बाई थ्री इंटू सेवन हंड्रेड। एक बार चेक कर लीजिए आंसर कितना आ रहा है सब बच्चे ध्यान से, 11 बाई थ्री इंटू सेवन हंड्रेड, देखिए कितना आता है, दिस इज 11 by three, 11 by three into seven hundred, right.
देखिए इसके आंसर में आगे दिए हुए होंगे, एक बार चेक कर लीजिए। 2566 कैलोरीज में ही आंसर है, चेक करिए इतना आ रहा है कि नहीं। यस, 2566 आ ही जाएगा, आप देखिए टू हंड्रेड और ये आ ही जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर वैल्यू आ रही है आपके पास two five six six, two five six six point six seven, ये मेरे पास कैलोरीज में आंसर आ गया क्यू। अब आगे कैलकुलेट करना हमें वर्क डन। देखो वर्क डन कितना आएगा, वर्क ध्यान दीजिए सब बच्चे, पॉलीट्रोपिक प्रोसेस है ना, इसका वर्क डन मैंने अभी बताया ही था। तो ये वर्क डन आएगा आपके पास W equal to, next page पे चलते हैं, W equal to N R T two minus T one, N R T two minus T one divided by X minus one. N की वैल्यू कितनी वन, आर की वैल्यू कितनी टू, टी टू कितना एट हंड्रेड, ये कितना हंड्रेड। तो ये वैल्यू आ रही है मेरे पास eight hundred minus hundred divided by X minus one. एक बार चेक करिए एक्स की वैल्यू कितनी है, एक्स की वैल्यू हमने कैलकुलेट की थी, एक बार चेक करेंगे सब बच्चे। एक्स की वैल्यू है माइनस टू, ये एक्स की वैल्यू रख दीजिएगा। देखिए एक्स की वैल्यू रखते हैं माइनस टू माइनस वन, तो ये वैल्यू आ गई मेरे पास work done equal to minus two by three into seven hundred. Clear? तो आप देख सकते हैं यहाँ पर फोर्टीन हंड्रेड बाई थ्री यानी कहीं फोर सिक्सटी सिक्स ऐसे कुछ करके वैल्यू आएगी, एक बार चेक कर लीजिए। हाँ ये वैल्यू आ गई minus four sixty six point six seven और यूनिट आएगा किसमें, कैलोरीज में। तो ये वाली वैल्यूज आ गई calories. This is work done. Clear हुआ? वर्क डन के बाद आगे हम लोग चलते हैं इसके अंदर, देखो ध्यान देंगे, work done, change in internal energy, change in internal energy ये कितना होगा, delta U equal to N C V M D T, N C V M D T. और टेम्परेचर रेंज कहां से कहां तक है, हंड्रेड से एट हंड्रेड तक, हंड्रेड टू एट हंड्रेड। एन कितना है, वन मोल सीवीएम। एक बार चेक करिए कौन सी गैस है ये, दिस इज मोनोएटॉमिक गैस। तो मोनोएटॉमिक गैस के लिए सीवीएम कितना होगा, थ्री आर बाई टू।
This value is 3 R by 2 dt, right? 100 to 700, sorry 100 to 800. तो डेल्टा U की वैल्यू आ रही है मेरे पास 3 by 2 into 2, this is 800 minus 100 equal to 2100 calories. कितने वैल्यू आ रही है? 2100 कैलोरीज। एक बार चेक कर लीजिए, yes it is 2100 calories. तो ये आंसर आ गया हमारे पास, सभी बच्चों को समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं। देखो नेक्स्ट प्रॉब्लम है हमारे पास, 2 mole of an ideal gas, 2 mole of ideal monatomic gas was subjected to reversible adiabatic compression from initial state 1 atm 300 Kelvin till the pressure is 4 under root 2 atm and temperature is T Kelvin. The gas is then subjected to reversible isothermal expansion at T Kelvin till the internal pressure is 1 atm. The gas is now isobarically cooled to attain initial state. Find the W. सबसे पहले क्या करेंगे, इसके अंदर आपको सबसे पहले इसके अंदर आपको पीवी ग्राफ बनाना होगा, राइट। चलिए पीवी ग्राफ बनाते हैं। ये बन गया आपका पीवी ग्राफ। इधर आपने प्रेशर लिया हुआ है पी, इधर ही बना लीजिए आप लोग। ये बनाते हैं इसका पीवी ग्राफ, राइट। इधर आपने प्रेशर लिया हुआ है पी और इधर आपने वॉल्यूम लिया हुआ है वी। सबसे पहला एन की वैल्यू 2 है, ये तो आप सब बच्चे जानते ही हैं, ये हमें दिया हुआ है प्रॉब्लम के अंदर। 2 mole of ideal monatomic gas was subjected to a reversible adiabatic compression from 1 atm. तो यहां पर कहीं प्रेशर रहा होगा, इस पॉइंट के ऊपर कितना प्रेशर है, 1 ATM, right. This is 1 ATM pressure. और टेम्परेचर कितना रहा होगा, 300 केल्विन रहा होगा। Till the pressure is 4 root 2, ये वाला पॉइंट आ जाए, दिस इज, यहां पे प्रेशर आया होगा 4 root 2, 4 root 2 ATM, clear. तो आपने क्या किया, कंप्रेशन किया यहां से इस पॉइंट से यहां तक आ गए। This is reversible adiabatic compression. ये जो रिवर्सिबल एडियाबैटिक कंप्रेशन हुआ है, एक बात तो कंफर्म है, यहां पे कहीं ना कहीं टेम्परेचर तो कम हुआ होगा, टेम्परेचर 300 केल्विन से कम हुआ होगा। क्लियर हुआ। उसके बाद ये बोल रहे हैं यहां पे टेम्परेचर कितना था, 300 केल्विन, राइट, और प्रेशर 1 एटीएम था। यहां पे कुछ टेम्परेचर टी केल्विन रहा होगा, वो देख लेंगे कितना आता है। इसके बाद बोलते हैं the gas is then subjected to reversible isothermal expansion. अब गैस का रिवर्सिबल आइसोथर्मल एक्सपेंशन हुआ है इस पॉइंट से, यानी यहां तक रिवर्सिबल आइसोथर्मल एक्सपेंशन। तो ये जो मैंने पॉइंट बनाया है, this is reversible isothermal expansion, और ये पहले वाला था adiabatic reversible adiabatic compression. Clear? तो यहां पे पॉइंट आ गए। उसके बाद ये बोल रहे हैं एक्सपेंशन है टी केल्विन, यानी यहां पे टेम्परेचर टी केल्विन, तो यहां पर भी टेम्परेचर कितना होगा, T kelvin, because this process is isothermal process. The gas is now isobarically cooled to attain initial state. अब ये प्रेशर कांस्टेंट रखते हुए जैसे हम बोले ए से बी तक गए, फिर बी से सी और सी से वापस ए पे आ गए। अब बोले यहां पर calculate total work done. Total work done कितना हुआ, देखो ये कैलकुलेट करते हैं आपके लिए, ध्यान दें सब बच्चे। Total work done equal to W W A B plus W B C plus W C A, ये टोटल वर्क डन है। तो अलग अलग वैल्यूज कैलकुलेट कर लेते हैं। देखिए ध्यान से, डब्ल्यू ए बी कितना होगा, ये एडियाबैटिक प्रोसेस है, डब्ल्यू ए बी होगा एन आर, आप कैलकुलेट कर सकते हैं ऐसे, एन आर टी टू यानी T B minus T A divided by gamma minus one divided by gamma minus one plus W B C, that is N R T, N R T L N L N. देखिए यहां पे आप देख सकते हैं इसका प्रेशर कितना है, इसका प्रेशर है यहां पर फोर रूट टू, यानी P one upon P two लिख सकता हूं कि नहीं। This is P one upon P two, volume में मैं लिख सकता था V two by V one, तो यहां पर पी टू और ये माइनस साइन के साथ आएगा। कौन सा साइन आएगा यहां पर, minus sign, right, minus N R T L N P one by P two और प्लस, और ये भी माइनस साइन के साथ आएगा, minus N R T minus N R T N R T two minus T one, T two minus T one मतलब T A minus T C, T A minus T C, ये वैल्यूज मेरे पास आएंगी यहां पर। ये बात सब बच्चों को समझ में आ रही है?
अब पॉइंट है कि मुझे कैलकुलेट करना है किसी तरीके से टी वैल्यू, तो सारी वैल्यू सोल्व हो जाएंगी। देखो ये जो प्रोसेस है this is A B process, ये है हमारे पास आइसोबैरिक, ये प्रोसेस है रिवर्सिबल एडियाबैटिक। तो रिवर्सिबल एडियाबैटिक के लिए यूज कर सकते हैं PV gamma equal to constant. तो यहां पर मुझे P में और T में रिलेशन लेके आना है, यानी V को एलिमिनेट करना है। तो V की जगह रख देंगे V equal to, next page भी कर लेते हैं इसको, V equal to N R T. चलिए नेक्स्ट पेज पे कर लेते हैं। देखिए यहां पर PV gamma equal to constant और P यहां पर मेरे पास वैल्यू आ जाएंगी, आप कैलकुलेट करिए, यहां से वैल्यू आएगी V equal to N R T upon P, right. तो वैल्यू रखते हैं P into N R T upon P to the power gamma equal to constant, यानी P to the power one minus gamma into T to the power gamma equal to constant. इसी बात को लिखा जा सकता है, देखिए ध्यान से, यहां पर P one minus gamma divided by gamma into T equal to constant, यानी आप बता सकते हैं P one one minus gamma divided by gamma P to the power one minus gamma P one divided by gamma T one equal to P two one minus gamma upon gamma into T two. ये बात सभी बच्चों को समझ में आ रही है। अब गामा की वैल्यू क्या होगी, एक बार देखो गैस कौन सी थी, ये गैस है आइडियल मोनोएटॉमिक गैस। तो देखो गामा कितना होगा, ध्यान दीजिए, आप सब बच्चों को पता है gamma equal to CPM upon CBM. ये मोनोएटॉमिक गैस है, तो मोनोएटॉमिक गैस में सीपीएम की वैल्यू कितनी होगी, five by three R, right, five by three R, और ये वैल्यू कितनी होगी, थ्री आर, थ्री आर, देखो ध्यान दीजिए, three five R by two होगा ये, ये कितना होगा फाइव बाई टू आर, और this is three R by two. Finally मेरे पास वैल्यू कितनी आ रही है, फाइव बाई थ्री, गामा की वैल्यू आ गई। अब मैं one minus gamma upon gamma की वैल्यू निकाल लेता हूं अलग से, one minus gamma divided by gamma equal to one minus one minus five by three divided by five by three, simplify करके आएगा minus two, minus two by five, कितनी वैल्यू आ गई, माइनस टू बाई फाइव। ये वैल्यू यहां पे रखते हैं। देखो प्रेशर कितना है इनिशियली एक बार चेक करिए, ये प्रेशर है वन एटीएम से फोर रूट टू प्रेशर गया, तो देखिए ध्यान से यहां पर ये आ जाएगा मेरे पास वन की power minus two by five into T one, three hundred kelvin. T one कितना था? Three hundred kelvin. P two four root two, देखो पी टू कितना दिया हुआ है? फोर रूट टू, यानी टू की power five by two, two की पावर फाइव बाई टू, तो इसको लिख दीजिए two to the power five by two और इस पूरे की जो पावर होगा minus two by five into T two. देखो फाइव से फाइव कैंसिल, टू से टू की पावर माइनस वन और ये आ गया टी टू इक्वल टू हमारे पास फाइनली टी टू की वैल्यू कितनी आ चुकी है? Six hundred kelvin. क्लियर? अब लोग आगे बढ़ते हैं इसके अंदर। देखिए यहां पर आप अगर आप ये सारी वैल्यूज रख दें जो भी आ रही हैं, ये टेम्परेचर कितना सिक्स हंड्रेड केल्विन, यहां पे टेम्परेचर कितना थ्री हंड्रेड केल्विन, यहां भी टेम्परेचर कितना सिक्स हंड्रेड केल्विन, यानी आप देख सकते हैं ए पॉइंट के ऊपर जो टेम्परेचर है वो कितना है, ए पॉइंट के ऊपर थ्री हंड्रेड केल्विन। तो यहां से आप सारी वैल्यू रख दीजिए एक बार, तो डब्ल्यू टोटल कितना आएगा मेरे पास, देखो नेक्स्ट पेज भी करते हैं इसको। डब्ल्यू टोटल एक बार डब्ल्यू टोटल लिख लीजिए इक्वल टू, ये वैल्यू आ रही थी कितनी, N R T B minus T A, N R T B minus T A divided by gamma minus one, ये वाली वैल्यू आ रही थी, right, minus N R T L N P one by P two minus N R T L N P one by P two, right, और साथ में वैल्यू आ रही थी minus N R T A minus T C, minus N R T A minus T C, ये वैल्यूज हमारे पास आ रही थी, राइट। अब आपको ये सारी वैल्यूज रखनी है। देखो एन की वैल्यू कितनी, एक बार चेक कर लीजिए कितने मोल हैं, कितने मोल हैं, टू मोल है, तो एन की वैल्यू टू रख देते हैं और आंसर हमारा कैलोरीज में आ रहा है तो आर की वैल्यू भी टू रख देंगे, राइट। चलिए तो देखो ध्यान दीजिए, यहां पर W total equal to two into two, TB की वैल्यू कितनी सिक्स हंड्रेड, टी ए कितना थ्री हंड्रेड, और गामा अभी हमने इसका कैलकुलेट किया था जो कि फाइव बाई थ्री आया था, five by three minus one minus N की वैल्यू टू, आर की वैल्यू टू और टी कितना six hundred L N P one. देखो ध्यान देना, पी वन कौन सा, four root two, four root two.
divided by one minus N R, N की वैल्यू कितनी? वन, एन की वैल्यू टू, आर की वैल्यू टू और T A three hundred, three hundred minus six hundred, ये वैल्यू आ गई हमारे पास। यहां तक की बातें सब बच्चों को समझ में आ रही है। अब कुछ भी नहीं करना, आपको केवल वैल्यू रखनी है और सीधे सीधे सोल्व कर लेते हैं और फिर हमारा आंसर सीधे आ जा रहा है, राइट। देखो ध्यान से आप लोग वैल्यू रखते हैं, डब्ल्यू टोटल इक्वल टू, देखिए वो कितना आ गया three hundred, four into three hundred और नीचे कितना आ गया five by three minus one यानी टू बाई थ्री। वैल्यू कितनी आ रही है टू बाई थ्री, नीचे टू आ गया और ऊपर थ्री चला गया, ये थ्री ऊपर आ गया माइनस ये वाली वैल्यू कितनी आ गई फोर इंटू सिक्स हंड्रेड और ये आ गया आपके पास एल एन। देखो इसको टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, into two point three zero three into, या इसको एल एन टू की फॉर्म में ले लेते हैं, पॉइंट सेवन ही ले लेंगे, रुको जरा। ये आ जाएगा आपके पास into four into six hundred into ये टू की पावर फाइव बाई टू यानी five by two L N two, L N two की वैल्यू कितनी हो गई पॉइंट सेवन, क्लियर। इसके बाद माइनस ये वाला four into minus three hundred minus minus plus three hundred, ये वैल्यू आ गई। अब इसको सोल्व कर लीजिएगा, ये वैल्यू कितनी आ रही है टू, देखो two into three six, eighteen hundred, eighteen hundred plus twelve hundred कितना हो गया भाई थ्री थाउजेंड। तो डब्ल्यू टोटल मेरे पास ये आ गया थ्री थाउजेंड माइनस ये कितना आ गया आप चेक कर लीजिएगा थ्री हंड्रेड, यानी आ गया कितना twelve hundred, twelve hundred into five six hundred और सिक्स सॉरी ये कितना आ गया मेरे पास, हाँ twelve hundred, twelve hundred into five six thousand, six thousand into point seven कितना आ गया forty two, minus forty two hundred और ये वैल्यू आ गई माइनस ट्वेल्व हंड्रेड कैलोरीज। देखिए ये आंसर आ गया हमारा, एक बार चेक करिए, yes this is minus twelve hundred calories. ये प्रॉब्लम सब बच्चों को समझ में आ गया है, कोई डाउट किसी को यहां पर?